तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Manish Gupta और आप देख रहे हैं BSCG lectures। तो गाइज आई होप आप सभी ठीक होंगे, अपने अपने घर पर होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आ, हम बात करते हैं ऑन द टॉपिक. पहला जो ब्लॉक था हमारा ब्लॉक वन, जिसे हमने कंप्लीट कर दिया था, आप सभी जानते हैं ब्लॉक वन में हमारा पूरा का पूरा जो माइक्रोब्स था, माइक्रोब्स के बारे में डिस्कशन कर रखा था। एक तरीके से हमने माइक्रोब्स के बारे में पढ़ा था। माइक्रोब्स में आपका वायरस था एंड देन क्या क्या था आपका, बैक्टीरिया था, तो इन सब के बारे में हमने पढ़ा था। तो खैर उनको जाने दीजिए। फिर हमारा सब्जेक्ट कोड तो आपको मालूम ही होगा, B B Y C T one three one, ठीक है। बच्चे क्या होते हैं, अपना सब्जेक्ट कोड ही भूल जाते हैं, तो वो भी याद रखें। और आपका चैप्टर क्या चल रहा है, मतलब बुक का नाम क्या है, वो भी याद रखिए, हैं, क्योंकि ये आप याद रखेंगे तो आपके लिए ही फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है। इससे ये होगा कि ये लगेगा कि हाँ आप अपडेटेड हैं चीज़ों से, ठीक है। तो हमने जो यूनिट फाइव था, यूनिट फाइव में हमने Algae के बारे में पढ़ा था, ब्लॉक टू का। यूनिट फाइव में हमने Algae के बारे में डिस्कशन करा था, इंट्रोडक्शन दिया था पूरा का पूरा, Algae क्या होता है, कैसे होता है, उसके अंदर के कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा था, plastids and storage and photosynthetic autotroph, मतलब उसकी सारी जो कैरेक्टरिस्टिक्स थी सब चीज़ के बारे में हमने धीरे धीरे डिस्कस कर लिया था। तो आज गाइज यूनिट सिक्स की बारी है। क्या? यूनिट यूनिट सिक्स की बारी है। यूनिट सिक्स में आपका क्या है? तो यूनिट सिक्स में गाइज आपका है algae organisation, reproduction and classification. यानी Algae किस तरीके से Algae का ऑर्गेनाइजेशन होता है, क्या Algae का ऑर्गेनाइजेशन होता है, और ये देखिए ऑर्गेनाइजेशन होता है, Reproduction करता है, एंड Classification हम उसको किस बेसिस पे करते हैं, किस तरीके से करते हैं, तो आज हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले आप जाइए फटाफट जाके सब्सक्राइब बटन दबाइए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनिए, क्योंकि आप इसी तरीके से वीडियो देखिएगा तो आप हमसे अपडेटेड नहीं रहेगा। अगर आप जाके सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे एंड देन क्या है, उसके बाद आप बेल आइकन बटन दबाएंगे, बेल आइकन बटन दबा देंगे तो देन आपका ये होगा कि आप हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे, आपको नोटिफिकेशंस वगैरह मिलता रहेगा हमारे वीडियो का। तो जाइए फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये आपसे आग्रह नहीं, ये आपसे एक तरीके से आप ही के फ़ायदे की बात बोल रहा हूँ, तो आप कर देंगे, मुझे मालूम है आप अच्छे लोग हैं। चलिए ठीक है, इंट्रोडक्शन की बात करेंगे तो एक बार हम फिर से Algae के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे, फिर कुछ ऑब्जेक्टिव्स के बारे में जानेंगे, देन उसके बाद क्या है रेंज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कि उसका क्या रेंज है, किस रेंज में उसकी ऑर्गेनाइजेशन को किया जाता है, एंड देन उसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे, क्या एल्गल सेल के स्ट्रक्चर के बारे बारे में बात करेंगे, यानी प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक फॉर्म जो उसका होता है, इसका Algae का, उसके बारे में हम बात करेंगे। देन उसके बाद आता है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे कि उसका इंटरनल क्या कहते हैं एक्सटर्नल स्ट्रक्चर किस बेसिस पे हम उसको क्लासीफाई, उसकी मॉर्फोलॉजी किस तरीके से करते हैं, उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है।
तो ये देखिए, ये वाला जो पार्ट है हमारा पार्ट वन में कवर होगा, बहुत बड़ा है ये पार्ट वन ही आपका बहुत बड़ा होने वाला है। तो आपको मैं पहले ही कह दे रहा हूँ, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको मैं बता दूँ पार्ट वन बड़ा होने वाला है, तो आप फास्ट फॉरवर्ड में भी चाहे तो वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि आपको देखना है क्या, वीडियो को पूरा देखना है। गाइज आप बीच बीच में स्किप करेंगे, गैप कर देंगे, या फिर आप आधा देख के छोड़ देंगे, तो ये एक बुरी आदत होती है हम लोगों में कि हम क्या है किसी चीज़ को फिनिश नहीं करते। तो ये आप अपनी आदत को सुधारिए और क्या करिए, पूरा वीडियो को वॉच करिए, क्योंकि आप पूरा वीडियो जब देख के जाएंगे तो आप एग्जाम में, एग्जाम हॉल में जब एग्जाम दे रहे होंगे तो एक अलग ही कॉन्फिडेंस फील कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये आपके फ़ायदे की बात है, पूरा वीडियो देखिए। आपसे पूरा मतलब स्लो वीडियो है तो इसको फास्ट फॉरवर्ड में डाल के देखिए, पर पूरा देखिए, ठीक है। जो बिगिनर हैं, जो जिनको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा तो मेरा उनसे भी आग्रह है कि वो फास्ट फॉरवर्ड में ना देखे, वो आराम आराम से वीडियो को देखे ताकि आराम आराम से चीज़ें समझ में आए। फिर then Reproduction, फिर वेजिटेटिव प्रोडक्शन। देखिए उसमें तीन टाइप्स के होते हैं, वेजिटेटिव Reproduction, असेक्सुअल और सेक्सुअल Reproduction. वेजिटेटिव असेक्सुअल का ही पार्ट है। और origin and evolution of sex algae, ठीक है, मतलब सेक्स इन Algae, Algae के, के अंदर सेक्स का इवोल्यूशन कैसे हुआ, ऑरिजिन क्या रहा उसका, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो मे बी ये पार्ट टू में डिस्कस हो जाएगा, हाँ, ये सब मैं आपको अभी बताता चलता हूँ। एंड then ये कोशिश करूंगा कि ये पार्ट थ्री में आपको पूरा कवर करा दूं, क्योंकि देखिए इसमें डिविजन्स, बहुत सारे डिविजन्स को हमें पढ़ना है। पहला हमारा साइनोफाइटा हो जाएगा, दूसरा हमारा ग्लो ग्लोकोफाइटा हो जाएगा, then division Rhodophyta, then division Chlorophyta, then division Euglenophyta, then division Dinophyta, उसके बाद division epico Apicomplexa and division Cryptophyta and then Heterokontophyta. यानी कितने हैं टोटल आप गिन लीजिए, तो यहाँ पे आपको आठ दस तो मिल ही जाएंगे, चार चार आठ एक नौ, ठीक है। तो यानी नौ डिविजन्स के बारे में हम वन बाय वन बिल्कुल अच्छे से डिस्कस करेंगे। Then summary भी देखेंगे कि समरी आप देख लेना, टर्मिनल क्वेश्चन मैं बता दूंगा, जो क्वेश्चंस ट्रू फॉल्स वगैरह होगा वो मैं आपको बता दूंगा, बाकी आंसर्स वगैरह तो आपको खुद ढूंढ के ही करने, क्योंकि मैं बस आपको एक तरीके से हेल्प करूंगा, पढ़ा दूंगा, आपको खुद करने पड़ेंगे, क्योंकि आप खुद करेंगे तभी आप खुद कुछ सीख पाएंगे। Then start करते हैं बिना समय व्यर्थ करते हुए इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन हम क्या कर रहे हैं, रिकॉल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, रिकॉल कर रहे हैं या फिर रिकैप कर रहे हैं, है ना, या फिर हम रिकैप कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो हमने आ, क्या कहते हैं वीडियो का में पहले ही वीडियो में जब इंट्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था तो हमने Algae का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था। तो खैर हमें पुरानी बातें भी याद होनी चाहिए, ये भी ज़रूरी है। और दूसरी बात एक और मैं कहूँगा कि इस वीडियो को देखने से पहले आप फटाफट जाइए और Algae के इंट्रोडक्शन को बिल्कुल अच्छे से वो वाली पिछली वाली वीडियो देखिए, ताकि आप इस चैप्टर पे आएंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ रहा होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Algae are a heterogeneous group of plant that share common characters such as they are thallophytes, possesses photosynthetic pigments, synthesize range of storage products जैसे कि हमारा starch, laminarin, paramylon, fructosan and others, ठीक है। तो Algae जो होता है आपका हेट्रोजीनियस ग्रुप होता है, मैंने बताया था आपको, हाँ, मतलब हेट्रोजीनियस ग्रुप ऑफ प्लांट्स, है ना।
और, और क्या है, कुछ शेयर करता है, क्या कॉमन करेक्टर शेयर करता है, जैसे कि थैलोफाइट से, थैलोफाइटा, थैलोफाइटा आपका होता है ना, plant king, Plantae kingdom, Thallophyta, Bryophyta, हाँ, टेरिडोफाइटा। तो उसी में जो थैलोफाइटा होता है, थैलोफाइटा जिसके पास ट्रू रूट और ट्रू सूट नहीं होता, उस टाइप के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो Algae के अंदर आते हैं। तो वो क्या होते हैं, थैलोफाइट्स होते हैं। तो आपको जब भी कभी Algae के बारे में बताना है तो आप याद रखिएगा ये कुछ कॉमन करेक्टर शेयर करते हैं किससे, प्लांट ग्रुप से, प्लांटी ग्रुप से। एंड क्या है, ये थैलोफाइट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास ट्रू रूट और ट्रू सूट नहीं होता है। देन उसके बाद ये क्या है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट पोजेस करते हैं, यानी उनके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है। जैसे कि मैंने बताया भी था पिछले चैप्टर में, आपने जो पढ़ा पढ़े होंगे उनको मालूम होगा कि क्लोरोफिल के टाइप्स वगैरह जो थे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, है ना, ए बी सी और सी में भी आपका सी वन और सी टू, यानी कई टाइप्स के हमारे क्या होते हैं, क्लोरोफिल होते हैं। और भी बहुत सारे मतलब फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, ये तो मैंने कुछ का नाम लिया, और भी बहुत सारे क्लोरोफिल को भी छोड़ के बहुत सारे पिगमेंट्स होते हैं। देन उसके बाद क्या है, synthesize a range of storage, यानी जो वो स्टोरेज प्रोडक्ट बनाते हैं, क्या होता है, देन फोटोसिंथेटिक के बाद जब वो प्रोडक्ट को as a storage product change करके रखते हैं तो वो किस फॉर्म में चेंज करते हैं, तो देखिए कुछ तो हैं स्टार्च के फॉर्म में चेंज करके रखते हैं, कुछ होते हैं लेमिनेरिन, कुछ पैरामाइलोन या फिर कुछ फ्रुक्टोजन, ये कुछ प्रकार, ये चार पांच प्रकार के आपके क्या हैं पॉलीसेकेराइड्स हैं जो इनके आ, क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं, इनके फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं। देन देखिए क्या है, they lack typical differentiation into true, क्या है, सॉरी ट्रू नहीं, root, stem, leaves and possesses chlorophyll A as their primary photosynthetic pigment. ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि इनके, मैंने मतलब आपको बता ही दिया था कि इनके पास क्या ट्रू रूट नहीं होता, सूट नहीं होता, लीव्स नहीं होता, और क्या है क्लोरोफिल में मोस्टली वो जो होता है प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जिसे कहते हैं, वो क्लोरोफिल ए उनके पास सभी के पास लगभग लगभग मौजूद होता है। उसके बाद देखिए रिप्रोडक्टिव सेल जो होता है Algae के अंदर वो क्या होता है, कवर्ड नहीं होता। क्या होता है, कवर्ड नहीं होता है। Algae being photosynthetic autotrophs were classified as plant earlier. पहले क्या था कि Algae को फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स की कैटेगरी में रखा जाता था, तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स आपके प्लांट्स भी होते हैं, इसलिए वो पहले प्लांट के अंडर रखा जाता, प्लांटी किंगडम का पार्ट था। However due to absence of protective cells around their reproductive organ, और क्या हुआ जब हमने देखा कि उनके ऑर्गन, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के जो है उसमें क्या है, एब्सेंस ऑफ प्रोटेक्टिव सेल्स की कमी है, मतलब वो नहीं है, वहां पे मौजूद नहीं है, तो देन क्या हुआ, they are no longer classified as plant. तो देन उसको लंबे समय तक उसको क्या है, प्लांट की कैटेगरी में नहीं रखा गया और उसको किस में प्लेस कर दिया गया, तो देखिए and have been placed in the kingdom Protista along with protozoa. तो उसको क्या कर दिया भाई कि उसको उठा के जाके प्रोटिस्टा में डाल दिया एंड देन वो प्रोटोजोआ के साथ गिना जाने लगा। देन देखिए क्या है, द स्टडी ऑफ Algae आपका क्या कहलाता है, फाइकोलॉजी या एल्गोलॉजी, ये भी मैंने आपको बता दिया था।
उसके बाद देखिए क्या है, the term phycology is derived from the Greek word phycos which means seaweed. ये भी मैंने बताया था आपको, मतलब पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि ये फाइकोलॉजी टर्म किससे डिराइव होता है, ग्रीक वर्ड से जिसका फाइकोज है, फाइकोज से होता है। देन फाइकोज का मतलब क्या होता है, सीवीड। सीवीड यानी जो कि अंडर वाटर रहने वाले, अंडर वाटर रहने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, अंडर वाटर रहने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, अंडर वाटर ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म का मतलब है कि जो प्लांट लाइक, प्लांट लाइक नहीं कहेंगे, जो क्या होते हैं, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स होते हैं, है ना, वही होते हैं सीवीड्स। देन देखिए क्या है, algae are widely distributed in nature, thrive well in areas where sorry where there is plenty of water and sunshine. तो Algae क्या है, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे पर्यावरण, मतलब जहां भी देखेंगे हमें Algae हमें बहुत जगह देखने को मिलेगा। बट ये क्या है देखिए कहाँ मिलेगा, तो देखिए थ्राइव वेल हो गया है, thrive well in areas and where there is plenty of water, जहाँ पे बहुत सारा पानी इकट्ठा हो या पानी मॉइस्चर वगैरह हो, तो देन, और सनशाइन तो कंपलसरी है, सम सनशाइन कंपलसरी है, क्योंकि क्या होते हैं Algae ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ऑटोट्रॉफिक होते हैं, और ऑटोट्रॉफिक होते हैं तो उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, मतलब मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपका ऑटोट्रॉफिक हो गया, तो उसको ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन करने के लिए देन क्या चाहिए, सन चाहिए ना, सन है ना, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस करने के लिए क्या, फोटोसिंथेसिस करने के लिए क्या चाहिए, सन। तो इसलिए ये क्या होते हैं इनके, ये सन, जहाँ पे सनलाइट वगैरह आ रहा होता है, सनशाइन हो रहा होता है, देन उसके बाद क्या है, वाटर, प्लेंटी ऑफ वाटर मिलेगा, तो देन वो क्या होंगे आपके, वहीं पे फ्लरिश होंगे या फिर मैं कहूँ ग्रो होंगे। तो देखिए क्या है, they can survive well in survive well in fresh, ठीक है। तो ये क्या है, फ्रेश वाटर में भी सर्वाइव कर सकते हैं, मरीन में भी कर सकते हैं, as well as brackish water में भी कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, algae that occur on shores and coast and attach to a substratum are called benthonic. अब क्या है कि हमने देखा है क्या कि कोस्टल एरियाज जो होते हैं, समुद्र के किनारे वाले जो एरियाज होते हैं, उनमें भी आपको क्या है, वहां पे भी आपको ये Algae देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये सोर्स और कोस्ट में भी क्या होते हैं, सबस्ट्रेटम यानी अंडर वाटर, अंडर वाटर क्या है, सबस्ट्रेटम, ये क्या होते हैं, चिपके हुए होते हैं, सबस्ट्रेटम के चिपके होते हैं इस तरीके से। अंडर, ये ऊपर पानी बह रहा होता है और नीचे क्या है, अंडर वाटर, ये जो क्या है, ग्रो करते हैं। तो ये इस टाइप के Algae आपके क्या कहलाते हैं, तो बेंथनिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, बेंथनिक, बेंथनिक। तो ये चीज भी हमने टर्म्स को पढ़ा है, जाना है इसके बारे में। And those that occur as free living और suspended on suspended are known as planktonic. और जो कुछ फ्रीली मूव करते हैं, फ्रीली लिविंग होते हैं, वो क्या होते हैं, सस्पेंडेड आर, वो किस तरीके के होते हैं, प्लैंक्टोनिक होते हैं, मतलब इस तरीके से तैर रहे होते हैं, किसी पत्थर के साथ साथ तैर रहे होते हैं, तो मतलब फ्रीली मूव करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ दो प्रकार के हो गए, इस टाइप के Algae क्या कहलाते हैं, प्लैंक्टोनिक, प्लैंक्टोनिक याद रखिएगा, जो कि सस्पेंडेड किस तरीके से होते हैं, आ, मतलब पानी के ही अंदर होते हैं और फ्रीली मूव कर रहे होते हैं। फ्रीली लिविंग वाले Algae क्या कहलाते हैं, प्लैंकटोनिक कहलाते हैं। और जो सबस्ट्रेटम से अटैच्ड होते हैं, सबस्ट्रेटम या फिर अंडर वाटर अटैच्ड होते हैं, वो बेंथनिक कहलाते हैं। ठीक है, some genera also inhabit harsh habitats and found growing in snow, desert and hot spring. ठीक है, कुछ जेनरा ऐसे होते हैं जो कि, अ, कहाँ पे आपको मिलेंगे देखने को, हार्श एनवायरनमेंट, यानी बहुत ही ज्यादा, अ, जो क्या कहते हैं मुश्किल क्लाइमेटीज होती है ना, अ, हार्ड क्लाइमेटीज होती है, वहां पे भी वो सर्वाइव कर लेते हैं। जैसे कि आपका स्नो हो गया है, स्नो में भी ग्रो कर जाता है, रेड रेड हो जाता है ना, रोडोफाइटस के कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो स्नो में आपको मिल जाएगा, डेजर्ट में मिल जाएगा, हॉट स्प्रिंग में मिल जाएगा। हमने पिछले यूनिट में इन सब के बारे में अच्छे से डिस्क्राइब करा था। Although simple in structure, they exhibit great diversity in size and appearance. ठीक है, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो सिंपल स्ट्रक्चर होता है, लेकिन ये क्या है, ग्रेट डाइवर्सिटी, अ, मिल जाएगा क्या इनके साइज और अपीयरेंस में, मतलब इनके देखने में और इनकी जो, अ, क्या है साइज जो है, इनका जो शेप साइज है वो भी आपको क्या है डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज मिल जाएंगी, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी मिलेगी। Their size ranges from simple microscopic to giant thallus. ठीक है, उसका क्या है कि आपको साइज रेंज में क्या है कि आपको सिंपल माइक्रोस्कोपिक में मिल जाएगा, जो माइक्रोस्कोप के, अ, सहायता से हेल्प से हम देख सकें उन्हें, एंड then giant thallus भी मिलेगा। जाइंट थैलस यानी बहुत बड़ा सेलों का, सेल्स का गुच्छा भी, एक तरीके से बंचेस ऑफ सेल्स भी मिलेंगे इसके। तो ये दो टाइप्स के हो गए आपके, extending several metre in length as in kelps. ठीक है, तो यानी वो क्या है, कुछ तो ऐसे होते हैं कि सेवरल मीटर लंबे भी होते हैं, बहुत ही लंबे भी होते हैं, जै-, जैसे कि केल्प्स में होते हैं आपके। अब देखिए क्या, algal morphology varies from simple unicellular form to complex thallus as formed in seaweed. अब एल्गल मॉर्फोलॉजी जो होती है वो क्या है कि सिंपल यूनिसेलुलर से लेके क्या है कॉम्प्लेक्स थैलस, है ना, कॉम्प्लेक्स थैलस भी आपको कहाँ मिल जाएगा, seaweed, uh, found in seaweed. Seaweed में आपको ये सारे मिल जाएंगे, Algae में आपको सारे मिल जाएंगे, सिंपल यूनिसेलुलर से लेके कॉम्प्लेक्स थैलस तक आपके मिल जाएंगे। अब देखिए क्या है, algae are basically two types. हमारे Algae कितने होते हैं, दो टाइप्स के होते हैं। तो पहला कौन सा हो गया, प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक, और दूसरा क्या हो गया, यूकैरियोटिक। क्या, यूकैरियोटिक। तो ये दो टाइप्स के क्या हो गए हमारे Algae हो गए, जो कि क्या है, ultra structure investigation have revealed that, uh, blue green algae have prokaryotic type of cellular organization and more closely associated to bacteria than, uh, to other algae with, uh, which they are traditionally grouped. ठीक है, तो हम बात करें प्रोकैरियोटिक Algae की, क्या प्रोकैरियोटिक Algae की बात करें तो प्रोकैरियोटिक या क्या होता है, Algae क्या होता है, अम, Algae वो क्या होता है, क्लोजर closer to bacteria, ठीक है, बैक्टीरिया के काफी क्लोजर होता है, क्योंकि आपको मालूम होगा कि जो आपका बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया क्या होता है, प्रोकैरियोटिक सेल होता है। अब मोस्टली बैक्टीरिया में ही प्रोकैरियोटिक सेल पाया जाता है, क्योंकि ये भी क्या है, प्रोकैरियोटिक सेल है, है? ये भी क्या है, प्रोकैरियोटिक सेल है। अगर हम बात करें इसका एग्जांपल तो blue green, blue green algae जो है आपका क्या होता है, prokaryotic type of, prokaryotic type of algae होता है। क्या होता है, blue green algae, blue green algae क्या होता है आपका, प्रोकैरियोटिक टाइप ऑफ एल्गी होता है, ठीक है। तो ये कुछ छोटी सी बात थी। उसके बाद देखिए क्या है, और क्या है कि, अ, जैसे कि मैंने बताया कि वो बैक्टीरिया के ज़्यादा क्लोजर होता है, जैसे कि हम ट्रेडिशनली क्या है अरेंज करते हुए आए हैं, ग्रुपिंग करते आए हैं किसकी, एल्गी की, तो उसके, उसकी तरह नहीं होता, बिल्कुल वो बैक्टीरिया के ज़्यादा क्लोजर होता है। जैसे कि हम साइनोबैक्टीरिया की बात करें, साइनोबैक्टीरिया का ही पार्ट आपका ब्लू ग्रीन एल्गी है। देन उसके बाद देखिए क्या है, all other, all other algae have eukaryotic cells. क्या है, अदर एल्गीज जो होती हैं उनके पास क्या होती है, यूकैरियोटिक सेल होती है, क्योंकि ये क्या है, प्रोकैरियोटिक होती है, क्या है, प्रोकैरियोटिक होती है ब्लू ग्रीन एल्गी, और अदर्स आपको यूकैरियोटिक सेल्स मिल जाएंगे। बाकी देखिए क्या है, the reproductive process found in algae are also discuss in this unit, ठीक है। तो पूरा का पूरा रिप्रोडक्टिव प्रोसेस भी है इस चैप्टर में, वो तो हम वैसे भी पार्ट टू में पढ़ने वाले हैं, बट इस यूनिट में आपको मिलेगा देखने को, ठीक है। तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, आप पढ़ लीजिएगा कि हमें मतलब ये पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद हम क्या-क्या चीज़ सीख पाएंगे, क्या-क्या चीज़ हमें आ पाएगा। तो ये चीज़ आप पढ़िएगा खुद से और देन फाइंड आउट करिए कि आपको क्या आया और क्या चीज़ नहीं आया, उसे कमेंट में करके आप मुझे बताइएगा। देन देखिए क्या है, 6.2 रेंज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अब देखिए किस तरीके से सेल्स का, या मैं बोलूँ एल्गल सेल का ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो देखिए क्या है, structure of an algal cell prokaryotic and eukaryotic form. Simple सा कोई भी ऑर्गेनिज्म या तो प्रोकैरियोटिक होगा या तो यूकैरियोटिक होगा। तो यानी हम रेंज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें कि इसमें एल्गल सेल में, तो इसमें क्या है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक फॉर्म में आपको मिल जाएगा स्ट्रक्चर एल्गी का, ठीक है। Based upon its internal organisation, अगर हम उसके इंटरनल ऑर्गेनाइज के बेसिस पे जाने तो देखिए क्या है, algal cell is divided into two categories. Algal cell को दो कैटेगरीज में डिवाइड करा जाता है, तो पहला आपको मालूम ही है प्रोकैरियोटिक, दूसरा आपका यूकैरियोटिक, ठीक है। और क्या है, prokaryotic cells are characterised by the lack of well differentiated member membrane bound organelles. तो ये भी आपको मालूम ही होगा कि जो आपके प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं उसमें क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड, मेम्ब्रेन बाउंड, अ, क्या कहते हैं, ऑर्गेनेल्स नहीं होते, ऑर्गेनेल्स नहीं होते, यानी अगर आप ऑर्गेनेल्स की बात करें, ऑर्गेनेल्स के ऊपर एक जो परत होती है वो नहीं होती है, क्या होती है, नहीं होती है, विदाउट, विदाउट मेम्ब्रेन बाउंड, ठीक है, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता उसमें।
तो ये कुछ इसकी खासियत है प्रोकैरियोटिक सेल की, और इसमें सेल ऑर्गेनेल्स भी लैक, लैक होते हैं या मैं बोलूँ कम होते हैं। अब देखिए क्या organelles such as nucleus, mitochondria, dictyosomes and flagella are absent in the form of prokaryotic algae, ठीक है। ये भी आपको मालूम ही होगा क्योंकि बहुत सारे इसमें जो आपके क्या होते हैं ऑर्गेनेल्स होते हैं वो होते ही नहीं है प्रोकैरियोटिक सेल में, होते ही नहीं। लाइक माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, न्यूक्लियस की जगह क्या होता है आपका न्यूक्लियोइड होता है, क्या होता है न्यूक्लियोइड, ठीक है। और दूसरा क्या है डाइक्टियोसोम्स एंड फ्लैगला क्या है होते हैं अब्सेंट होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल में अब्सेंट होते हैं, क्या होते हैं अब्सेंट होते हैं ये सारे ऑर्गेनेल्स, ठीक है, अब्सेंट होते हैं ऑर्गेनेल्स। देन देखिए क्या है, ब्लू ग्रीन एल्गी है प्रोकैरियोटिक सेल, ये भी आपको पता है कि ब्लू ग्रीन एल्गी क्या होता है, blue green algae prokaryotic type of cell होता है, ठीक है, प्रोकैरियोटिक टाइप ऑफ सेल होता है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए इसके बाद क्या है, प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल के बारे में हम पढ़ेंगे कि क्या है प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल, किस तरीके से हम इसे डिफाइन करते हैं। तो देखिए साइनोबैक्टीरिया और blue green alga is a, um, is a group of algae that have only prokaryotic cell. तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि साइनोबैक्टीरिया कहें या ग्रीन एल्गी कहें, ये क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक ही ये ऑर्गेनिज्म है जो कि प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल में डिस्क्राइब होता है या आइडेंटिफाई होता है। कौन सा है आपका, तो ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर साइनोबैक्टीरिया, ठीक है, साइनोबैक्टीरिया यही आपको मिल जाएगा किसमें, प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल में। देखिए क्या है, they have cell enclosed by plasma membrane containing non membrane bound organelle, ठीक है। तो ये क्या होते हैं कि इसके जो इनक्लोज प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो क्या होता है इनक्लोज्ड होता है, है ना, लेकिन नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स मिलेगा, यानी मेम्ब्रेन अंदर में जो आपके ऑर्गेनेल्स जो पाए जाते हैं उसके अंदर क्या होगा, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होगा, ठीक है, विदाउट एब्सेंट होगा, मेम्ब्रेन क्या होगा, एब्सेंट होगा, है ना। तो ये देखिए कुछ स्ट्रक्चर है, ये ये किसका स्ट्रक्चर है, तो ये स्ट्रक्चर है आपका prokaryotic type of algal cell. क्या है, prokaryotic type of algal cell है ये। एंड ये, ये क्या है, eukaryotic type of algal cell है। तो देखिए क्या है, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल, ये क्या है, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। उसके बाद सेल मेम्ब्रेन है, ये क्या है, सेल मेम्ब्रेन, जिसे हम सेल वॉल भी कहते हैं। तो और देखिए क्या है, थाइलोकॉइड है, थाइलोकॉइड के बारे में भी हमने पढ़ा है पिछले चैप्टर में, क्या होता है, one band, two band, double band, single band, है ना, टू टू सिक्स बैंड, है ना। उसके बैंड लेंथ मतलब बैंड होते हैं बहुत सारे, क्या होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि आपस में कनेक्टेड होते हैं, तो वो थाइलोकॉइड फॉर्म करते हैं। थाइलोकॉइड्स में क्या होते हैं, छोटे छोटे वो भी होते हैं, गोल गोल से होते हैं। देन वो क्या होते हैं, राइबोसोम्स होते हैं प्रोटीन सिंथेसिस करने के लिए। Enlarge view of cell envelope, ये देखिए एनलार्ज व्यू कर रखा है सेल एनवेलप का। देन इसके बाद कार्बोक्सिसोम्स होते हैं, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स होते हैं, सेवेंटी एस, सेवेंटी एस, एस का मतलब सेडबर्ग यूनिट, ठीक है, सेवेंटी सेडबर्ग यूनिट में आपके राइबोसोम्स होते हैं। उसके बाद पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्यूल होते हैं, उसके बाद टू रोज ऑफ फाइकोबिलिजोम्स होते हैं, जैसे कि front and view side view में देखिएगा, फ्रंट और साइड व्यू में देखिएगा, आपको दोनों जगह मिल जाएंगे फाइकोबिलिजोम्स। उसके बाद देखिए enlarge view of part of the thylakoid, ये थाइलाकॉइड को इनलार्ज करके दिखाया गया है ना, ये दिख रहा होगा आपको। तो ये और एक गैस वेसिकल होता है, बिल्कुल जस्ट नीचे है, ये क्या है, गैस वेसिकल होता है। तो ये कुछ ऐसी क्या है पार्ट्स हैं, अभी हम इनके बारे में पढ़ेंगे। साइनोफाइ ग्रेन्यूल जितने भी यहाँ पे आ रहे हैं ना, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल, इन सब के बारे में हम, पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्यूल, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। अब देन देखिए यूकैरियोटिक Algae की बात करें तो देखिए क्या है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है इसमें, सिकुड़ने या बढ़ने, आ, आ, क्या कहते हैं, वैक्यूल बढ़ता भी है सिकुड़ता भी है, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल कहते हैं। अब यहाँ पे आपने देखा कि वैक्यूल तो है नहीं ना, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। अब को इसमें क्लोरोप्लास्ट भी नहीं है, क्या है, क्लोरोप्लास्ट भी नहीं है, किसमें, प्रोकैरियोटिक सेल में। खैर देखिए अभी सब आपको समझ में आएगा। इजेक्टिसोम्स होता है, फिर गोल्जी एपरेटस होता है, starch, eye spots, pyrenoids, nucleus, and then last में आपका आता है क्लोरोप्लास्ट। इस जगह पे छोटे छोटे डॉट्स जो दिख रहे हैं आपको, ये क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है। तो ये कुछ बात हो गई हमारी एल्गल सेल के स्ट्रक्चर के बारे में बात हुई। हमने Algae के स्ट्रक्चर को देखे, प्रोकैरियोटिक फॉर्म को भी देखा, यूकैरियोटिक फॉर्म को भी देखा हमने। और ये देखिए ये पिक्चर जो निकाला है ये स्टेनर और कोहेन बेजायर को जाता है, इनका क्रेडिट 1997 में, और बी जो है आपका डॉज को जाता है 1973, जिन्होंने सबसे पहले इस सेल के स्ट्रक्चर की खोज की, अल्ट्रा स्ट्रक्चर को निकाला है ना, या फिर रिप्रेजेंटेशन करा, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करा। तो ये डायग्राम को आप रिप्रेजेंट करके आप कॉपी में भी प्रैक्टिस करिए, क्योंकि आपके पेपर में कभी आ जाए तो आपको बनाना आना चाहिए दोनों टाइप के सेल को। देन देखिए क्या है, अब हम सेल वॉल की बात करेंगे, किसकी, तो prokaryotic type of algal cell की बात करेंगे हम, क्या, प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल की बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, अभी तक हम जितने भी जो भी चीज पढ़ेंगे हम एल्गल सेल के प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में पढ़ेंगे। क्या है, प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए सेल वॉल की बात करें या सेल शीथ की बात करें, क्या होते हैं ये, the cell of cyanobacteria are enveloped by a peptidoglycan layer outside the cell membrane, ठीक है। जो आपका साइनोबैक्टीरिया होता है वो किससे एनवेलप्ड होता है, तो वो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर से एनवेलप्ड होता है और आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन. और क्या होते हैं वो, आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन होता है। ऐसा मान लीजिए कि जो लेयर जो बना होता है सेल एनवेलप का, साइनोबैक्टीरिया का, वो वो किससे बना होता है, पेप्टिडोग्लाइकन लेयर से बना होता है, जो कि क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन के आउटसाइड होता है, है ना। एंड देन देखिए it has complex structure made of polymer of N acetyl muramic acid and N acetyl glucosamine that are cross linked by peptides and other compounds. तो देखिए क्या है, ये कॉम्प-, कुछ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से मिलके बने होते हैं, पॉलीमर से मिलके बने होते हैं। कौन कौन सा है, तो पहला एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड है और दूसरा एन एसिटाइल ग्लूकोजामिन है, ठीक है, जो कि क्या होते हैं, डेट आर क्रॉस लिंक्ड होते हैं। किसके द्वारा, तो पेप्टाइड्स जो होते हैं आपके, पेप्टाइड्स, पेप्टाइड से क्रॉस लिंक्ड होते हैं, और भी अदर कंपाउंड्स होते हैं उनसे क्रॉस लिंक्ड होते हैं।
तो ये चीज़ हमने पता है, ये N acetyl muramic acid, N acetyl glucosamine, ये चीज़ आपको नया लग रहा होगा, मैं बताऊं ये कुछ नया नहीं है। हमने बैक्टीरिया में भी साइनोबैक्टीरिया, बैक्टीरिया का जब हम चैप्टर पढ़ रहे थे, इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे, देन उसमें हमने साइनोबैक्टीरिया के बारे में पढ़ा था। तो इन सब चीज़ का, इन सारी चीज़ों का हमने डिस्क्राइब कर रखा है। उस वीडियो को आप स्पेसिफिक वीडियो को जाके यूट्यूब में या फिर हमारे सर्च लिस्ट में जाके <clears throat> चैनल पे जाके देख सकते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया से रिलेटेड। तब आपको इस, इन सब ची-, सभी चीज़ों का नॉलेज हो जाएगा। देखिए आगे, <clears throat> a periplasmic space surrounds the peptidoglycan layer that are further surrounded by an outer membrane. आपका क्या होता है, जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस होता है, हैं, जो कि क्या होता है, आ, किसके, आ, होता है, किसको सराउंड करता है, तो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर के, आ, आसपास होता है पेरीप्लाज्मिक, अ, स्पेस। तो देखिए क्या है, that is further surrounded by an outer membrane, और वो फर्दरली किससे, एक और मेम्ब्रेन होता है, आउटर मेम्ब्रेन से वो क्या होता है, सराउंड होता है। In many cyanobacteria such as Anabaena, cell wall is enveloped by an additional mucilage sheath that helps them gliding. ठीक है, एक तरीके से क्या है कि जो साइनोबैक्टीरिया जैसे कि एनाबेना होता है, हमने देखा है मैनी, अ, एनाबेना में कि, अ, सेल वॉल जो होता है enveloped by additional mucilage sheath. ठीक है, एक एडिशनल म्यूसिलेज शीथ से क्या होता है, ढका होता है, सेल वॉल एनवेलप्ड होता है, घिरा हुआ होता है, सराउंडेड होता है। ये बात याद रखिएगा, सेल वॉल के भी ऊपर एक क्या होता है, म्यूसिलेज, म्यूसिलेज, म्यूसिलेज शीथ होता है। ठीक है, जो कि क्या करता है, उसको हेल्प करता है ग्लाइडिंग में, ग्लाइडिंग में हेल्प करता है। एंड देन देखिए क्या है, ग्लाइडिंग जैसे कि है ना, अ, एक तरीके से इस तरीके से जो पानी में जो इस तरीके से लहराता रहता है ना, उसी तरीके से उसको ग्लाइड करने में हेल्प करता है। देन देखिए क्या है, in sub aerial forms the sheath is thick. क्या होता है, सब एरियल फॉर्म जो होता है, शीथ क्या होता है, थिक होता है। कौन सा, म्यूसिलेज शीथ है ना, फर्म एंड कवर्ड येलो और orange brown and multi layered. अब ये क्या होता है, म्यूसिलेज शीथ जो होता है वो थिक तो होता है, साथ साथ वो किससे, आ, मतलब कौन सा कलर होता है उस पर, तो कलर्ड येलो कलर होता है या फिर ऑरेंज या ब्राउन मिल जाएगा, और मल्टी लेयर्ड भी होता है। क्या होते हैं, मल्टी लेयर्ड होते हैं। एक म्यूसिलेज शीथ मल्टी लेयर्ड होता है, बहुत सारे उसमें लेयर्स देखने को मिल जाएंगे। देन देखिए क्या है, some aquatic form such as Scytonema and Petalonema may also have multi layered and coloured sheath. ठीक है, तो कुछ एक्वेटिक फॉर्म होते हैं जो एक्वेटिक फॉर्म होते हैं मरीन एनवायरनमेंट या फिर फ्रेश वाटर में जहाँ भी पाए जाते हैं, उसमें जैसे कि स्काइटोनीमा या फिर पेटलोनीमा जो होते हैं उसमें क्या होता है, मल्टी लेयर्ड मिलेंगे आपको, क्या म्यूसिलेज शीथ और क्या है, कलर्ड मिलेंगे। ये क्या होंगे, शीथ क्या होंगे, कलर्ड होंगे। कौन से कलर्ड में हो सकते हैं, तो येलो या ऑरेंज या फिर ब्राउन में हो सकते हैं। उसके बाद देखिए फोटोसिंथेटिक लैमेला की बात करेंगे, क्या फोटोसिंथेटिक लैमेला की बात करेंगे तो देखिए क्या है ये, cyanobacteria have no chloroplast but only pigment, uh, membrane which occupy the peripheral region and the cell of the cell called croniatoplasm. क्या क्रोनिएटोप्लाज्म, ये क्या होता है, साइनोबैक्टीरिया जो होता है उसके पास क्या होता है, क्लोरोबैक्ट, अ, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता। अभी मैंने आपको दिखाया था प्रोकैरियोटिक सेल में।
प्रोकैरियोटिक सेल में आपके क्या नहीं होता, क्या नहीं होता, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता। एल्गल सेल की बात कर रहा हूं मैं, एल्गल सेल, कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि अभी हम Algae पढ़ रहे हैं तो हम एल्गल सेल के बारे में ही बात करेंगे। तो उसमें क्या आता है आपका, साइनोबैक्टीरिया आता है, साइनोबैक्टीरिया आता है। और साइनोबैक्टीरिया में क्या नहीं होता, तो साइनोबैक्टीरिया में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता। क्या? क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है। क्या नहीं होता? क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, ये याद रखिएगा। तो उसमें क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता तो क्या होता है, बट ओनली पिगमेंटेड मेम्ब्रेन। तो मतलब उसमें कुछ पिगमेंटेड मेम्ब्रेन तो होता होगा, कुछ तो होता होगा जो कि ऑक्यूपाई करता है पेरिफेरल रीजन को, तो उसे क्या कहते हैं हम, क्रो, क्रोनिएटोप्लाज्म। क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट की जगह क्या होता है, क्रोनिएटोप्लाज्म होता है। इन दिस फोटोसिंथेटिक लैमेला और थैलेकॉइड्स आर प्रेजेंट. यहाँ क्या है कि यहाँ जहाँ पे फोटोसिंथेटिक लैमेला होता है, या फिर हम थैलेकॉइड्स भी कहते हैं इनको, थैलेकॉइड्स भी कहते हैं। तो क्या होता है, जहाँ प्रेजेंट होते हैं वहाँ क्या होता है, which are flooded, sorry folded double membrane having photosynthetic pigment chlorophyll A and phycobilisomes. तो क्या होता है, ये क्या होता है, फोल्डेड होता है, किससे, डबल मेम्ब्रेन से फोल्डेड होता है क्या, तो फोटोसिंथेटिक लैमेला क्या, तो देखिए क्या है ये, ये आ, उसके साथ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स भी होता है। क्लोरोप्लास्ट में आपका फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं है, क्रोनिएटोप्लाज्म है, है? तो हम फोटोसिंथेटिक लैमेला की बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या क्लोरोफिल ए, ए पाया जाता है एंड फाइकोबिली प्रोटीन भी पाया जाता है। तो देखिए क्या है, इसमें फोटोसिंथेटिक लैमेला जो पाया जाता है किसमें पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक Algae में पाया जाता है, क्योंकि इसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं होता है। देन देखिए क्या है, on surface of the thylakoids are found rows of granules such as phycobilisomes that contain phycocyanin. ठीक है, जैसे कि हमने थाइलाकॉइड देखे थे, बहुत सारे बैंड देखे थे, कुछ में क्या होता है इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से क्या होते हैं, रोज होते हैं, एक तरीके से लाइन से ग्रेन्यूल्स चिपके पड़े होते हैं, जो कि क्या होते हैं वो फाइकोबिलिजोम्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, फाइकोबिलिजोम्स कहलाते हैं, जो कि क्या कंटेन करके रखते हैं, फाइकोसाइनिन। क्या, फाइकोसाइनिन। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ये क्या करते हैं, फाइकोसाइनिन। और भी है एलोफाइकोसाइनिन, और क्या है समटाइम्स ऑल्सो फाइकोइरिथ्रिन, है ना। तो ये क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या साइनोबैक्टीरिया के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। यहाँ पे तीन कंपाउंड पाया जा रहा है, ये देखिए क्या है फाइकोबिलिजोम्स में फाइकोसाइनिन, क्या फाइकोसाइनिन, साइनिन। उसके बाद बताइए, उसके बाद आपका आता है एलोफाइकोसाइनिन, एलोफाइकोसायनिन, सायनिन। उसके बाद देखिए क्या है, साइनिन के बाद एलोफाइकोसाइनिन के बाद आता है फाइकोइरिथ्रिन, है ना, फाइकोइरिथ्रिन। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा, ये तीनों चीज मिलता है कहाँ पे, फाइकोबिलिजोम्स में होता है। क्या होता है, फाइकोबिलिजोम्स कंटेन करके रखता है। फाइकोबिलिजोम्स क्या होता है, तो ये रॉज ऑफ ग्रेन्यूल्स होता है, जो कि कहाँ पे होता है, थाइलाकॉइड्स में होता है। थाइलाकॉइड जब स्ट्रक्चर आप देखेंगे सेल का तो आपको मालूम चल जाएगा, या आपने पिछला चैप्टर पढ़ा है तो भी आपको मालूम चल जाएगा। तो ये क्या होता है, कुछ कैरेक्टर्स होते हैं साइनोबैक्टीरिया के। It has been found that thylakoids are also contain also contain enzymes required for respiration. तो थाइलाकॉइड्स क्या होते हैं, कुछ एंजाइम कंटेन करके रखते हैं। क्या एंजाइम्स कंटेन करके रखते हैं, जो कि क्या किसमें हेल्प करते हैं, तो ये हेल्प करते हैं आपके रेस्पायरेशन में। किसमें गाइस? रेस्पायरेशन में, ठीक है। कहाँ पे? तो आपका थाइलोकॉइड्स में होता है। कहाँ होता है ये? थाइलोकॉइड्स में होता है, थाइलोकॉइड्स, ठीक है। ये भी बात आप याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, ग्रेनुअल इंक्लूजन ऑफ साइटोप्लाज्म। अब क्या होता है ये ग्रेनुअल इंक्लूजन ऑफ साइटोप्लाज्म? तो देखिए क्या है, the ultra structure, the ultrastructure of cyanobacterial cytoplasm show several types of granule. जो साइनोबैक्टीरिया का क्या होता है, अल्ट्रास्ट्रक्चर जो देखने को मिलता है हमें, उसमें क्या है, क्या दिखता है उसमें, साइटोप्लाज्म में क्या दिखता है? तो जो साइटोप्लाज्म होता है ना आपका, उसमें क्या दिखेगा आपको, ग्रेन्यूल्स दिखते हैं, बहुत तरह तरह के ग्रेन्यूल्स दिखेंगे। तो देखिए क्या है, बिटवीन द थाइलेकॉइड, थाइलेकॉइड के बीच में कौन से ग्रेन्यूल्स होते हैं, तो ये ग्रेन्यूल्स छोटे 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 पॉइंट डब्बे डब्बे से दिखेंगे आपको, ये होते हैं ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स होते हैं। क्या होते हैं? ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स होते हैं। Of different size are present, अलग अलग साइज में आपको ये ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स देखने को मिल जाएँगे। उसके बाद ग्लाइकोजन आपका क्या है, स्टोर्ड प्रोडक्ट, स्टोर्ड क्या है, ग्लाइकोजन है ना। आपको मालूम भी होगा कि ग्लाइकोजन क्या होता है, स्टोर्ड फूड होता है ना, स्टोर्ड फूड होता है। देन देखिए क्या है, आ, उसके बाद देखिए क्या है, प्रोटीन लाइक पॉलीमर जो होता है, जो कि किसमें होता है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑफ ग्रेन्यूल्स में होता है। आ, मतलब प्रोटीन लाइक जो पॉलीमर जो आपको देखने को मिलता है वो क्या होता है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड और ग्रेन्यूल्स होता है, जो कि कहाँ होता है वो, मतलब क्या होता है वो, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल्स होता है। क्या होता है, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल, जो क्या होता है, प्रोटीन लाइक ग्रेन्यूल्स जो होता है, ग्रेन्यूल्स, वो क्या कहलाता है आपका, साइटो साइनो सॉरी साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल्स, ठीक है। ये चीज याद रखिए, ग्रेन्यूल्स, ये चीज याद रखिएगा गाइस। अब देखिए क्या है आगे, देखिए क्या है, they are made up of polymer of two amino acid. तो ये जो साइको, अ, साइन, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल्स जो है वो दो अमीनो एसिड से बनता है। पहला है आपका एस्पार्टिक, दूसरा है एर्जिनिन। क्या है, पहला एस्पार्टिक एसिड है, दूसरा आपका एर्जिनिन। ये याद रखिएगा। यहाँ हमने, अ, मतलब ट्वेंटी, आपको मालूम होगा कि ट्वेंटी, अ, अमीनो एसिड्स कौन-कौन से होते हैं, तो उसी का ये पार्ट है एस्पार्टिक एसिड और अर्जिनिन, ठीक है। देन उसके बाद देखिए क्या है, as and act as temporary storage sites of nitrogen, ठीक है। ये क्या होता है, एक टेम्पररी स्टोरेज साइट होता है, किसका, नाइट्रोजन का। यहाँ पे टेम्पररी नाइट्रोजन को स्टोर किया जाता है। अनदर टाइप ऑफ ग्रेन्यूल्स, और भी एक और तरह का ग्रेन्यूल्स होता है जो कि क्या होता है, common in algae growing in water rich in phosphate और पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्यूल्स। तो जो कुछ क्या होते हैं जो कि पानी में रिच वाटर में उगते हैं, जिसमें क्या होता है उस वाटर में क्या हो, फॉस्फेट की मात्रा ज्यादा हो, क्या हो, उस वाटर में फॉस्फेट की मात्रा ज्यादा हो, तो वहाँ पे कौन से, अ, ग्रेन्यूल्स पाए जाएँगे, वहाँ पे होने वाले एल्गी में कौन, कौन से ग्रेन्यूल्स पाए जाएँगे, तो गाइस वहाँ पे पाए जाएँगे आपके पॉलीफॉस्फेट, क्या है, पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्यूल्स पाए जाएँगे, ठीक है गाइस।
<clears throat> ये देखिए, हाँ, पॉलीफॉस्फेट ग्रेनुल्स पाए जाएंगे। देन देखिए क्या है, स्टोरेज फॉर्म ऑफ पॉलीफॉस्फेट क्या होता है, उसको स्टोरेज किस तरीके से, पॉलीफॉस्फेट नहीं फॉस्फेट, वो क्या होता है phosphate as a storage form में वो रखते हैं। देन देखिए क्या है, सम ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं कंटेन क्या करते हैं, granules of poly beta hydroxy butyrate, है ना। ये क्या होता है, एज अ बिग क्रिस्टल्स क्या होते हैं, कुछ जो ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं वो क्या कौन से ग्रेन्यूल्स कंटेन करके रखते हैं, तो पॉली बेटा हाइड्रोक्सी ब्यूट्रेट एक बिग क्रिस्टल्स होते हैं जो कि क्या है, किसमें मिलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी में आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आता है पॉलीग्लूकन ग्रेन्यूल्स, जो कि रिच इन के कौन से पॉलीमर्स में रिच होते हैं, तो ग्लूकोज में रिच होते हैं। किसमें, ग्लूकोज में रिच होते हैं। Are found in space between thylakoids of actively photosynthesis algae. तो क्या है ये ग्लूकोज आपको कहाँ मिलेगा, कौन से स्पेस मिलेगा, तो थाइलाकॉइड्स के बीच में मिलेगा। जैसे आपका ग्लाइकोजन आपको थाइलाकॉइड स्पेस में मिल रहा था, वैसी तरीके से आपको पॉलीग्लूकन या फिर ग्लूकोज का जो पॉलीमर है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे फोटोसिंथेटिक एल्गी कहाँ करता है, फोटोसिंथेटिक करता है, ठीक है, मतलब फोटोसिंथेसिस करने वाले एल्गी। देन देखिए क्या है, मतलब जहाँ पे बहुत ज्यादा फोटोसिंथेसिस किया जाता है एल्गी द्वारा। देन आगे देखिए, another unique granules found in cyanobacteria are polyhedral crystalline. Polyhedral crystalline जो होता है वो क्या है, वो कहाँ मिलेगा आपको, कुछ यूनिक टाइप के आपको एल्गी होते हैं, उसमें यूनिक टाइप के क्या होते हैं, ग्रेनुल्स मिलने, मतलब यूनिक टाइप के नहीं, मतलब साइनोबैक्टीरिया में आपको यूनिक ग्रेनुल्स देखने को मिलते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, पॉलीहेड्रल क्रिस्टलिन बॉडी होते हैं। किसके, जिसको हम कार्बोक्सीजोम्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कार्बोक्सीजोम्स। तो ये भी याद रखिएगा आप, जितने भी प्रकार के आपको मैं ग्रेनुल्स बता रहा हूँ बिल्कुल आप एकदम अच्छे से याद रखिएगा। आप पॉइंट नोट डाउन भी कर सकते हैं कि कौन-कौन से ग्रेनुल्स होते हैं और किन के पॉलीमर्स होते हैं, ये भी याद रखिएगा। They are made up of photosynthetic fixation, photosynthetic fixation of carbon dioxide. अरे नहीं, they are made up of ribulo, ribulose biphosphate carboxylase, यहाँ नहीं, ये किससे बने होते हैं, तो राइबुलोज से बने होते हैं, बाय बाइफॉस्फेट कार्बोलेज से बने होते हैं, जिसको हम रूबिस्को भी कहते हैं, जो कि एक प्रकार का एंजाइम होता है which is required for photosynthetic fixation of carbon dioxide. जो कि क्या होता है, जब फोटोसिंथेटिक फिक्सेशन होता है कार्बन डाइऑक्साइड में का यूज करा जाता है वाटर के साथ, देन उसमें फोटोसिंथेटिक फिक्सेशन जब होता है तब ये एंजाइम यहाँ पे वर्क कर रहा होता है। Like all bacterial cells, cyanobacteria also contain 70 S dispersed in the cytoplasm, dispersed, dispersed in the cytoplasm and needed for protein synthesis. अगर हम बात करें सभी बैक्टीरियल सेल्स के अकॉर्डिंग, तो क्या है, साइनोबैक्टीरिया के पास भी 70 एस राइबोसोम्स होता है। आपको मालूम होगा कि प्रोकैरियोटिक सेल्स जो होता है उसमें क्या होता है, 70 एस यानी 70 सेडबर्ग यूनिट वाला जो आपका क्या है राइबोसोम्स पाया जाता है। और क्या है, ये डिस्पर्स्ड होता है किसमें, साइटोप्लाज्म में, जो कि नीड, किसकी नीड को पूरा करता है, तो प्रोटीन सिंथेसिस जो करता है, प्रोटीन की नीड को पूरा करता है ना, प्रोटीन सिंथेसिस करके।
तो ये granular inclusion of cytoplasm, cytoplasm में बहुत सारे जो ग्रेन्यूल्स आपको जो देखने को मिलते हैं किसके, एल्गल सेल के, तो ये याद रखिएगा, इन सारे ग्रेन्यूल्स को याद रखिएगा, कौन-कौन से पॉलीमर्स होते हैं, किस किस के पॉलीमर्स होते हैं, ये भी याद रखिएगा। देन उसके बाद हम आते हैं गैस, गैस वेसिकल्स में आते हैं। क्या, गैस वेसिकल्स, गैस वेसिकल्स को हम गैस वैक्यूल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, गैस वैक्यूल भी कहते हैं, ठीक है। देखिए क्या है, also known as gas vacuoles, they are vesicles whose wall are made up of single layer of protein molecules and are permeable uh, gases but not to water. तो देखिए होता क्या है, ये गैस वैक्यूल्स इस टाइप का, मान लीजिए ये गैस वैक्यूल है और क्या करता है ये, इस पे एक वॉल बना होता है। क्या होता है, वॉल बना होता है जो कि single layer of protein molecules का होता है। इसमें ऐसे मान लीजिए कि ये वॉल है, इस तरीके से वॉल है जो कि सिंगल लेयर ऑफ प्रोटीन का बना है और इसमें क्या है, वो क्या करता है, परमिएबल होता है। आपने पढ़ा होगा एसपीएम के बारे में, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, आपने इसके बारे में ह्यूमन बॉडी में एल्वियोली के बारे में पढ़ा होगा, जिस तरीके से गैस एक्सचेंज में क्या होता है कि ओनली ऑक्सीजन एंटर करता है एंड देन सारा जो बाकी के फालतू गैसेस होते हैं वो बाहर निकल आते हैं। आपको मालूम है सिर्फ किसको एंट्री देता है, ऑक्सीजन को एंट्री देता है। इसी प्रकार से आपका जो वैक्यूल होता है, वैक्यूल में जो ये सिंगल प्रोटीन लेयर होता है उसको क्या है, वो किसको परमिएबिलिटी देता है, किसको परमिट देता है। ऐसा मान लिया किसको परमिट देता है, जैसे कि एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए आपके पास परमिट होना चाहिए। इसी तरीके से क्या है, आपको गैस, मतलब जब एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा हो, वैक्यूल्स में गैसेस का एंटर हो रहा, तो इसमें ध्यान रखा जाएगा कि सिर्फ और सिर्फ गैस को ही परमिट मिले, वाटर को परमिट ना मिले। तो क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर रह जाते हैं और गैस ही सिर्फ एंटर कर पाते हैं। तो ये किस में होता है, आपका गैस वेसिकल्स में होता है, गैस वैक्यूल में होता है। हाँ, गैसेस में मतलब इसके अंदर वाटर की एंट्री नहीं होती, वाटर नहीं जा पाता है, नहीं जाता है ये, ठीक है। इसमें जाता क्या है, तो गैस जाता है अंदर। परमिट किसको होती है, तो गैस को होती है, ये छोटी सी बात है। देन उसके बाद देखिए क्या है, they are found in many planktonic cyanobacteria such as Microcystis. आइए क्या है, ये आपको बहुत सारे, मतलब बहुत सारे तो नहीं, जो प्लैंक्टोनिक साइनोबैक्टीरिया होती हैं जैसे कि माइक्रोसिस्टिस हो गया, माइक्रोसिस्टिस सिस्ट सिस्टिस, तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा क्या, गैस वैक्यूल आपको माइक्रोसिस्टिस में देखने को मिलेगा। दे अकोर एज एलोंगेटेड, वो एलोंगेटेड अकोर होता है। देन उसका क्या होता है, सिलेंड्रिकल वेसिकल होता है, मैंने बताया इस तरीके से होता है, इस तरीके से सिलेंड्रिकल वेसिकल होता है। ये तो मैंने ऐसे गोला बना दिया, बट सिलेंड्रिकल वेसिकल होता है। एंड देन क्या है, सिंगली और इन बंडल, क्या होते हैं, कभी कभी सिंगली होता है और कभी कभी बंडल्स में भी होते हैं, ये गुच्छे में होते हैं। एंड देन देखिए क्या है, make cells float on the surface of water. और क्या करते हैं, जब देखिए इसके अंदर गैस होगा, सिंपली वो क्या करेगा, हेल्प करेगा Algae को फ्लोट कराने में। तो यही है कि उसको वाटर के सरफेस पे फ्लोट कराने के लिए हेल्प करता है कौन, तो वैक्यूल्स जो होते हैं, गैस वैक्यूल्स हेल्प करता है। देन देखिए क्या, when gas escapes then collapse become flat and cells sink to the bottom of water body. क्या होता है जब इसमें से गैस बाहर निकल आता है, इसमें से गैस बाहर निकल आता है, गैस बाहर निकल जाता है, तो देन क्या हो जाता है, ये क्या कर जाता है, कोलैप्स कर जाता है। कोलैप्स यानी या तो डूब जाएगा या तो बिकम फ्लैट हो जाएगा, है ना, या फिर सेल सिंक्स डूब जाएगा, है ना, कोलैप्स कर जाएगा या फिर फ्लैट हो जाएगा या फिर क्या हो जाएगा, डूब जाएगा। देन देखिए क्या है, बॉटम ऑफ वाटर, क्या हो जाएगा, पानी के नीचे जाके वो जाके डूब जाएगा, टूट जाएगा, फूट जाएगा, मतलब एक तरीके से बेकार हो जाएगा वो। तो ये हमने गैस वैक्यूल्स के बारे में बात करा, गैस वेसिकल्स के बारे में बात करा। उसके बाद हमारा आता है न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म अभी तक हम प्रोकैरियोटिक सेल पे ही हैं, साइनोबैक्टीरिया पे हैं, ग्रीन Algae पे ही हैं, ब्लू ग्रीन Algae, है। तो देखिए क्या है, the central portion of a prokaryotic cell is usually referred to as nucleoplasm and it contains genetic material DNA। देखिए क्या है, central portion of prokaryotic, prokaryotic cell जब आप देखेंगे तो उसमें क्या है, आपको न्यूक्लियोप्लाज्म मिलेगा। क्या न्यूक्लियोप्लाज्म मिलेगा? न्यूक्लियोप्लाज्म किसे न्यूक्लियोइड में मिलेगा। वो न्यूक्लियोप्लाज्म क्या कंटेन करके रखता है, तो जेनेटिक मटेरियल कंटेन करके रखता है। क्या? जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। अब ये जेनेटिक मटेरियल में क्या होता है, तो डीएनए होता है। क्या होता है? डीएनए होता है, डीएनए होता है। तो देखिए क्या है, इट अपेयर किस तरीके से दिखता है, it appear as a network of fibrils. ये क्या है, एक तरीके से फिब्रिल्स के जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, फिब्रिल्स के नेटवर्क की तरह दिखते हैं। And like that bacteria it is long thread, long thread and the shape of ring. क्या होते हैं कि वो लंबे क्या होते हैं, या तो थ्रेड के फॉर्म में होंगे या तो क्या होंगे, रिंग के फॉर्म में भी हो सकते हैं ना। देन उसके बाद क्या है, generally refer to as circular chromosome. जो रिंग के फॉर्म में मिलेंगे आपको उसको हम सर्कुलर क्रोमोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्कुलर क्रोमोसोम्स भी कहते हैं, क्रोमोसोम्स। जब हम जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन पढ़ रहे थे वायरस में तो हमने देखा था सर्कुलर क्रोमोसोम किसमें, बैक्टीरिया में देखा था ना। तो देन देखिए आगे चलते हैं, they may be multiple copies of it in cell. ठीक है, वो क्या बना लेते हैं, अपनी मल्टीपल कॉपीज बना लेते हैं किसमें, सेल के अंदर वे क्या करते हैं, अपने मल्टीपल कॉपीज बना लेते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या है, स्पेशलाइज्ड सेल ऑफ साइनोबैक्टीरिया के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सा सेल जो होता है साइनोबैक्टीरिया में स्पेशलाइज्ड होता है। तो देखिए क्या है, as you have learn beside the common vegetative cell, जब हमने पढ़ा होगा कि कॉमन वेजिटेटिव सेल्स के बारे में पढ़ा होगा जो कि फिलामेंटस होते हैं, साइनोबैक्टीरिया होते हैं, किसे फिलामेंटस साइनोबैक्टीरिया में देखने को मिलेगा। So two other types of structure, दो तरह के स्ट्रक्चर दिखेंगे आपका। पहला हो गया हेट्रोसिस्ट, दूसरा हो गया एकिनाइट्स। क्या है, एकिनेट्स, है ना। तो देखिए हेट्रोसिस्ट के बारे में बात करेंगे, हेट्रोसिस्ट क्या होता है। Look at the structure of heterocyst in figure 6.2। 6.2 में हमें देखो ये हेट्रोसिस्ट का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, चलो मैं पहले आपको स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये रहा आपका स्ट्रक्चर। यहाँ देखिए म्यूसिलेजिनियस शीथ है, एक्स्ट्रा जो लेयर होता है ना, है ना, इसके बारे में आपने देखा, बताया था मैंने, मैं, ये म्यूसिलेजिनस लेयर का है या म्यूसिलेजिनस शीथ का है, ये रहा। उसके बाद ये देखिए जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो दिख रहा है ये फोटोसिंथेटिक लैमला है, है? उसके बाद देखिए क्या ये होमोजीनियस लेयर है, ये क्या होमोजीनियस लेयर है। फिर उसके बाद लैमिनेटेड लेयर आता है, ये लैमिनेटेड लेयर है। उसके बाद देखिए यहाँ पिट कनेक्शन है, पोलर नोड्यूल है, वेजिटेटिव सेल वॉल है। यहाँ से क्या क्या नए सेल भी ग्रो करते हैं और यहाँ से क्या होते हैं दूसरे जो सेल होते हैं वो चिपके हुए होते हैं ना, पोलर नोड्यूल है ना, यहाँ पे चिपके हुए देखने को मिलते हैं। तो देन देखिए इसको अभी हम पढ़ते हैं, फिर उसके बाद डिस्क्राइब करेंगे। तो हमने पिक्चर देख लिया उसका, अच्छे से हमारे दिमाग में बैठ गया। देन देखिए क्या है, unlike, unlike a vegetative cell, heterocyst has a thick cell wall, sorry thick wall with three layers which are structurally different. Heterocyst क्या होता है, उसके पास थिक वॉल होता है। क्या होता है, थिक वॉल होता है, मैंने अभी दिखाया है, उसमें म्यूसिलेजिनस लेयर होता है, लैमिनेटेड लेयर होता है, मतलब बहुत तरह तरह के लेयर्स होते हैं। तो एक तरह से बहुत थिक वॉल होता है। देन उसके बाद थ्री लेयर्स भी होते हैं स्ट्रक्चरली डिफरेंट, यहाँ पे मैंने दिखाया है ना। यहाँ पे क्या है, म्यूसिलेजिनस लेयर, होमोजेनियस लेयर और लैमिनेटेड लेयर, तीन तीन लेयर हो गए ना, है ना। तो एक तरीके से थिक वॉल बनाता है, क्या बनाता है, थिक वॉल, और सारे लेयर आपके क्या होंगे, थिक वॉल होंगे। देन देखिए क्या है, the inner most layer contains certain glycolipids make heterocyst impermeable to oxygen. ठीक है, आपका जो सबसे इनर वाला जो दिखेगा, लैमिनेटेड लेयर दिखेगा, वो क्या होता है, वो क्या होता है, <clears throat> वो ग्लाइकोलिपिड्स को क्या करता है, मतलब ग्लाइकोलिपिड्स कंटेन्स करके रखता है, ताकि वो क्या करता है, इम्परमेबल टू ऑक्सीजन, है ना, इम्परमेबल टू ऑक्सीजन यानी इम्परमेबल, एक तरीके से ऑक्सीजन को रोकता है। Otherwise O two inhibits the action of nitrogenous and prevents the nitrogen fixation. क्या होता है कि ये है ना ओ टू को रोकता है, इम्परमेबल होता है, इसके अंदर जाता नहीं है। नहीं तो अगर मान लीजिए कि ओ टू चला जाता है तो एक तरीके से वो क्या करेगा, हेटेरोसिस्ट में क्या करेगा, नाइट्रोजनस जो होते हैं वो प्रिवेंट करेगा, रोकने का काम करेगा नाइट्रोजन फिक्सेशन में। देन देखिए क्या है, the heterocyst are connected with adjacent cell through fine protoplasmic strand. ठीक है, यहाँ पे कुछ फाइन प्रोटोप्लाज्मिक यहाँ पे दिख रहा होगा, फाइन प्रोटोप्लाज्मिक ये ये दिख रहा होगा, ये जो तीन चीजें हैं ये क्या करती है, ये आपको एक तरीके से स्ट्रैंड का काम करती है, एक तरीके से कनेक्शन एडजेसेंट, एक एक सेल से दूसरे सेल को कनेक्ट करने का काम करती है जब ये टूटते हैं, डिवाइड होते हैं। देन देखिए क्या, plasmodesmata at the poles, plasmodesmata at the poles हमने देखा अभी, पोल्स के पास प्लाज्मोडेस्मेटा होता है। एंड देन क्या, लार्ज साइनी ग्रेन्यूल्स होते हैं वहाँ पे, लार्ज साइनी ग्रेन्यूल्स होते हैं जो कि प्लोनर पोलर ग्रेन्यूल्स कहलाते हैं, जिसको किससे बने होते हैं, तो साइनोफाइसिन से बने होते हैं। किससे बने होते हैं, साइनोफाइसिन से बने होते हैं। देन देखिए क्या है, the heterocyst also contain many photosynthetic lamella. तो हेटेरोसिस्ट होता है आपका, वो भी क्या कंटेन करता है, बहुत सारे फोटोसिंथेटिक लैमेला कंटेन करता है, but these are less dense than the than in the vegetative cells. ठीक है, जो भी वेजिटेटिव सेल्स पाए जाते हैं उसमें क्या होता है, ये लेस डेंस होता है। क्या होता है, लेस डेंस होता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, द लैमेला कंटेन क्लोरोफिल ए। इसका भी लैमेला जो है, ये लैमेला फोटोसिंथेटिक लैमेला देख रहे हैं, ये क्या है, क्लोरोफिल ए आ, क्या करता है, कंटेन करता है या फिर कैरोटेनॉइड्स कंटेन करता है। ये दो कंपोनेंट है जो कि कंटेन करके रखता है कौन, लैमेला। देन उसके बाद देखिए क्या है, however phycocyanin is lost when a vegetative cell changes into a heterocyst. जब क्या होता है, फाइकोसाइनिन लॉस्ट कर लेता है, अपने आप को खो देता है, तब क्या होता है, वेजिटेटिव अपने आप को चेंज कर लेता है किसमें, हेटेरोसिस्ट में। किसमें, हेटेरोसिस्ट में चेंज कर लेता है। तो याद रखिएगा वेजिटेटिव सेल हेटेरोसिस्ट में कन्वर्ट कब बनता है, जब फाइटो फाइकोसाइनिन क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है। फाइकोसाइनिन लॉस्ट हो जाता है तो वो हेटेरोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। ये बात याद रखिएगा गाइस। देन उसके बाद देखिए क्या है, therefore mature mature heterocyst can not fix carbon dioxide. अब जब एक बार हेटेरोसिस्ट क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, क्या होता है, मैच्योर हो जाता है, तो वो क्या नहीं कर पाता, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्सेशन नहीं कर पाता, फिक्सेशन नहीं कर पाता है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद क्या है, O2 is not liberated in light. जो O2 क्या होता है, लाइट के प्रेजेंस में क्या होता है, लाइट के प्रेजेंस में लिबरेट होता है, है ना, लाइट के प्रेजेंस में लिबरेट होता है, वो क्या होता है, नहीं हो पाता है। उसके बाद देखिए क्या है, पॉलीफॉस्फेट एंड ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स। और क्या होते हैं उसमें, पॉलीफॉस्फेट होते हैं, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स होते हैं, या फिर कार्बोक्सिसोम्स होते हैं, या फिर गैस वेसिकल्स होते हैं, are entirely absent in the cytoplasm of the heterocyst. तो ये सारे क्या हैं, polyphosphate, green glycogen granules, carbox carboxysomes, gas vesicles, ये सारे क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं किसमें, साइटोप्लाज्म में, किसके, हेटेरोसिस्ट के। तो ये चीज भी आपको याद रखना है। देन उसके बाद हमने पढ़ लिया प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल के बारे में, हमें पता चल गया उसके सारे स्ट्रक्चर, सेल वॉल एंड सभी चीज़ों के बारे में पता चल गया। तो देन अब हम पहुंच जाएंगे यूकैरियोटिक एल्गल सेल के पास पहुंच जाएंगे। अब देखिए यूकैरियोटिक एल्गल सेल होता क्या है। अगर हम एक्सेप्ट ऊपर क्यों भाग रहा है, हाँ देखिए क्या है, एक्सेप्ट मेम्ब्रेन ऑफ साइनोफाइटा, अगर हम साइनोफाइटा के मेंबर्स को छोड़ दें, मेम्ब्रेन नहीं मेंबर्स, मेंबर्स को छोड़ दें तो सारे division, all division of algae क्या कहलाएंगे, साइनोबैक्टीरिया कहलाएंगे। यानी साइनोबैक्टीरिया नहीं यार, यूकैरियोटिक सेल कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे गाइस, यूकैरियोटिक सेल कहलाएंगे। साइनोबैक्टीरिया को अगर हम छोड़ दें, साइनोफाइटा या फिर साइनोफाइटा के जो भी ऑर्गेनिज्म हैं उसको हम छोड़ दें तो बाकी सारे क्या कहलाएंगे, यूकैरियोटिक कहलाएंगे, यूकैरियोटिक कहलाएंगे, ठीक है, यूकैरियोटिक कहलाएंगे, ठीक है। तो यूकैरियोटिक सेल कहलाएंगे। The typical eukaryotic algal cell has a plasma membrane and cell wall. जो आपके टिपिकल क्या होते हैं, यूकैरियोटिक एल्गल सेल होते हैं, उनके पास क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा या और, और क्या मिलेगा, सेल वॉल देखने को मिलेगा। और क्या है, ये ऑल्सो कंटेन क्या करते हैं, किसे कंटेन करते हैं, तो न्यूक्लियस को कंटेन करते हैं, क्लोरोप्लास्ट को कंटेन करते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया एंड पायरेनॉइड्स भी कंटेन करते हैं, जो कि ये सारे क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल में। देन देखिए क्या है, in the following text you would learn detail about the structure of eukaryotic algal cell. ठीक है, तो इसमें हम क्या है, एल्गल सेल के बारे में एकदम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं, डिटेल में हम इसे डिस्क्राइब करने वाले हैं। Ultra structure of typical eukaryotic algal cell has been discussed in the following section. तो उसके अल्ट्रा स्ट्रक्चर एल्गल सेल के, एल्गल यूकैरियोटिक एल्गल सेल के हम अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में, टिपिकल अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे। देन देखिए क्या है, सबसे पहले हमारा क्या आता है, सेल वॉल आता है। सेल वॉल के बारे में बात करें तो cell wall of algae is made up of fibrillar structure that form the skeleton and the amorphous component in which the fibrillar, uh, fibrillar, uh, component is embedded. देखिए क्या होता है कि जो सेल वॉल होता है किसका, यूकैरियोटिक एल्गल सेल का क्या होता है, फिब्रिलर स्ट्रक्चर होता है। फिब्रिलर स्ट्रक्चर यानी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो कि क्या फॉर्म करता है, एक तरीके से स्केलेटन फॉर्म करता है। क्या स्केलेटन फॉर्म करता है, और क्या होता है, एमॉर्फस कंपोनेंट होते हैं। उसमें क्या होते हैं, एमॉर्फस कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि which the fibrillar component is embedded. और क्या होते हैं, फिब्रिलर कंपोनेंट के अंदर क्या होते हैं, एम्बेडेड होते हैं। कौन से, एमॉर्फस कंपोनेंट फिब्रिलर कंपोनेंट्स में एम्बेडेड होते हैं। देखिए क्या है, Cellulose is the most common polysaccharide found in algal cell wall. ठीक है, एल्गल सेल वॉल में आपको क्या मिलेगा, यूकैरियोटिक एल्गल सेल वॉल में क्या मिलेगा आपको, पॉलीसेकेराइड कौन सा मिलेगा, तो सेलुलोज मिलेगा। कौन सा, सेलुलोज, जैसे कि आपके घास वगैरह में होते हैं ना, उसी प्रकार का सेलुलोज इसमें भी पाया जाता है। इसी प्रकार का पॉलीसेकेराइड, सेलुलोज पॉलीसेकेराइड पाया जाता है। देन उसके बाद हम बात करें, additionally different groups of algal cell have different structure polysaccharide in the cell wall. ठीक है, अलग-अलग ग्रुप में अगर हम देखेंगे एल्गी के, उसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर के क्या मिलेंगे, पॉलीसेकेराइड मिलेंगे। हैं, ऐसा नहीं है कि सभी में सेलुलोज है या सभी में ग्लाइकोजन या फिर ग्लू-, ग्लूकोज। देखिए अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर हम बात करें सिफोनेसियस एल्गल, एल्गी की बात करें, सिफोनेसियस एल्गी की बात करें, जैसे कि पोरफायरा और बैंगिया, क्या पोरफायरा, बैंगिया और मनन, है ना, मैनन की बात करें, is the most common polysaccharide. ये क्या होते हैं, मोस्ट कॉमन पॉलीसेकेराइड होते हैं। क्या क्या होते हैं, पोरफायरा, बैंगिया एंड मेनन जो होते हैं कॉमन पॉलीसेकेराइड होते हैं, जो कि किसमें मिल जाएंगे, सिफोनेसियस एल्गी में मिल जाएंगे। ठीक है, ये बात भी आप याद रखिएगा। Cells of division Chrysophyta have no proper cell wall. ठीक है, जो कि क्रिसोफाइटा होता है, क्या होता है, क्रिसोफाइटा होता है, क्रिसोफाइटा के पास आपके क्या नहीं मिलेगा, तो क्रिसोफाइटा में एब्सेंट होता है। क्या एब्सेंट होता है, तो सेल वॉल एब्सेंट होता है, सेल वॉल एब्सेंट होता है। ये भी याद रखिए, किस डिवीजन में आपका सेल वॉल एब्सेंट होता है, तो क्रिसोफाइटा में आपका प्रॉपर, एक तरीके से प्रॉपर सेल नहीं होता, प्रॉपर सेल वॉल नहीं होता, होता है एब्सेंट भी नहीं कहेंगे हम इसे, एब्सेंट भी हम इसे नहीं कहेंगे।
एब्सेंट भी नहीं कहेंगे, एक सेकेंड, हाँ तो देखिए क्या है, इसको एब्सेंट भी नहीं कहेंगे, इसमें प्रॉपर सेल वॉल नहीं होता। क्या नहीं होता? प्रॉपर सेल वॉल नहीं होता है। उसके बाद देखिए guys, they are covered by scales of silica, जो कि कवर्ड किससे होते हैं? सिलिका के क्या होते हैं? स्केल्स होते हैं, हैं इसके स्केल्स होते हैं, किसके? स्केल्स ऑफ सिलिका होते हैं, जो इससे कवर किया जाता है। सिलिकॉन, सिलिका है ना, सिलिकॉन से बनता है सिलिका, सिलिका से कवर्ड होते हैं ये। उसके बाद हम बात करें मेलोमोनाज की बात करें, मेलोमोनाज की बात करें, जो मतलब एग्जाम्पल में आपका मेलोमोनाज हो जाएगा, ठीक है, जिसमें सिफोनियस एल्गी में। हम्म, उसके बाद देखिए इन को, आ, कोको कोकोलिथोफोर्डाइट जो होते हैं, coccolithophorids elaborate scales contain calcium carbonate. Coccolithophorids जो होते हैं उनके स्केल किस तरीके से एलोबरेट होते हैं या किस तरीके के बने होते हैं, क्या कंटेन करके रखता है, तो का, कैल्शियम कार्बोनेट को यानी कैल्साइट को कंटेन करके रखता है, ये भी बात याद रखेंगे। देन उसके बाद देखिए क्या है, the cell wall of red algae contains polysulphate esters of carbohydrate in addition to cellulose and pectin. जो आपका सेल वॉल होता है किसका, रेड एल्गी का सेल वॉल होता है, रेड एल्गी का सेल वॉल होता है वो किसका बना होता है, तो ये बना होता है पॉलीसल्फेट, पॉलीसल्फेट ईस्टर, क्या ईस्टर, और बताइए पैक्टिन, क्या पैक्टिन। ये दो कंपोनेंट, दो कंपाउंड है जिससे मिलके क्या बना होता है, sorry polyst polysulphate ester of carbohydrate, carbohydrate का जो होता है पॉलीसल्फेट ईस्टर, उससे और किसी एडिशन क्या होता है उसमें सेलुलोज और पैक्टिन भी मिलेगा आपको। रेड एल्गी में सेलुलोज, पैक्टिन और उसके अलावा क्या मिलेगा, poly sulphate ester of carbohydrate मिलेगा देखने को। तो ये हमने सेल वॉल के बारे में बात किया। उसके बाद बाद हम आ जाते हैं एल्गी के क्लोरोप्लास्ट में। क्या उनसे एल्गी, तो यूकैरियोटिक एल्गी के, है ना। तो देखिए क्या है, यूकैरियोटिक एल्गी में ही आपका क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। हमने देखा भी था स्ट्रक्चर में कि क्लोरोप्लास्ट एब्सेंट था किसमें, प्रोकैरियोटिक एल्गल सेल में। हम बात करें the ultra structure of algal chloroplast, जो कि सिमिलर होता है किससे, डेट ऑफ हायर प्लांट, ठीक है। हमें मालूम है क्लोरोप्लास्ट जो आपके प्लांट में पाए जाते हैं वही आपके एल्गी में भी पाए जाते हैं, है ना। तो एक तरीके से स्ट्रक्चर उनका क्या होता है, सिमिलर होता है। प्लांट का, प्लांट के क्लोरोप्लास्ट और क्या कहते हैं एल्गी के क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर जो क्या होता है, सिमिलर होता है, है ना, सिमिलर होता है, लगभग एक जैसा होता है इस तरीके से। देन देखिए क्या है, it is enveloped by double membrane and encloses a number of thylakoids. ये क्या होता है, डबल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है, बंद होता है और थाइलाकॉइड लैमेला के अंदर होता है। देन क्या है, that are spread in a matrix, और वो क्या है एक तरीके से फैला किस तरीके से होता है, मैट्रिक्स के फॉर्म में फैला होता है, जिसे हम स्ट्रोमा कहते हैं। क्या कहते हैं, स्ट्रोमा कहते हैं। ये भी याद रखिएगा गाइस बात को। देन देखिए क्या है, the lamellae are, lamellae are Made of made of poly lipoprotein complex interspersed with molecules of chlorophyllous chlorophyllous and carotenoids ठीक है? क्लोरोफाइलस नहीं क्लोरोफिल्स हाँ। तो देखिए क्या है, आपका जो लैमला जो होता है वो किससे बना होता है? तो लिपोप्रोटीन से बना होता है। किससे बना होता है? लिपोप्रोटीन से बना होता है। और उसका जो कॉम्प्लेक्सेस जो होता है वो कहाँ इंटरस्प्रेड होता है? तो किसके? जो आपका मॉलिक्यूल्स होता है क्लोरोफिल और कैरोटेनॉइड्स का, क्लोरोफिल और कैरोटेनॉइड्स का ये पिगमेंट्स हैं, उसमें क्या होते हैं, ये कॉम्प्लेक्सेस फैले हुए होते हैं किसमें? लैमला में। तो आगे हम बढ़ते हैं, when phycobilins are present in the case of red algae, मान लीजिए कि रेड एल्गी में क्या है, फाइकोबिलिन्स प्रेजेंट है। रेड एल्गी में, रेड एल्गी में क्या है आपका, फाइकोबिलिन्स प्रेजेंट है, फाइकोबिलिन्स प्रेजेंट है, तो क्या होगा गाइज, उसमें क्या होगा, they are present in the form of granule known as phycobilisome. ठीक है, रेड एल्गी में क्या है, फाइकोबिलिन्स जब प्रेजेंट होता है तो वो किस फॉर्म में होगा, ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में होगा। अब वो ग्रेन्यूल्स को क्या कहेंगे हम, फाइकोबिलिसोम्स कहेंगे। क्या कहेंगे, फाइकोबिलिसोम्स कहेंगे। याद रखिएगा phycobilisome attach to the membrane surface of the linear row. और वो किससे अटैच्ड होते हैं, तो मेम्ब्रेन सरफेस जो होता है किसका, रेड एल्गी के अंदर जो फाइकोबिलिन्स होते हैं उसके अंदर जो सरफेस होता है उसके में क्या होता है, चिपके होते हैं, एकदम लाइन से लीनियर रो में चिपके हुए होते हैं। देन क्या है, the stroma of chloroplast contains several enzymes connected with photosynthetic carbon fixation. अब जो स्ट्रोमा होता है, स्ट्रोमा क्या होता है, अभी अभी हमने बताया था क्या होता है, एक तरीके का स्प्रेड मैट्रिक्स होता है जिसको थाइलेकॉइड लैमेला में फैला हुआ होता है। देखिए क्या है, stroma of a chloroplast contains several enzyme, बहुत तरह तरह के एंजाइम्स उसमें होते हैं जो कि कनेक्ट करता है किससे, फोटोसिंथेटिक कार्बन फिक्सेशन में कनेक्ट करता है। देन उसके बाद करेंगे हम बात the arrangement of thylakoids in chloroplast varies in different algae, है ना। जो अरेंजमेंट होता है थाइलेकॉइड्स का किसमें, क्लोरोप्लास्ट में, जो कि आपको अलग-अलग एल्गी में अलग-अलग देखने को मिलेगा। ठीक है, मैंने बताया था ना आपको, आ, नहीं बताया होगा मैंने शायद। The arrangement of thylakoid in chloroplast क्या मिलेगा, अलग-अलग एल्गी में अलग-अलग देखने को मिलेगा। They may be very closely stacked to form grana. ठीक है, क्या है, uh, वो स्टैक्ड फॉर्म में जो होता है बहुत ही ज्यादा क्लोजली होता है, कौन से फॉर्म में, ग्रेना फॉर्म में। देन देखिए क्या है, as a green algae, brown algae and euglenophytes in क्या होते हैं, ग्रीन एल्गी और ब्राउन एल्गी और जो यूग्नो यूग्लेनोफाइट्स होते हैं इनमें आपको देखने को मिलेगा। देन उसके बाद देखिए in red algae they are widely separated separated from each other. और रेड एल्गी क्या होता है, वाइडली सेपरेट होता है एक दूसरे से। ठीक है, उसके बाद देखिए लोकोमोशन की बात करें, locomotion of chloroplast within the cell can be axial. जो लोकोमोशन होता है आपका क्लोरोप्लास्ट का किसमें, सेल के अंदर, वो क्या होता है, एक्साइल होता है, एक्साइल होता है एट द सेंटर और पेरेंटियल। ठीक है, पेरिटल, सॉरी सेंट्रल और पेरिटल, सेंट्रल और पेरिटल में इसका क्या होता है, लोकोमोशन हो रहा होता है टुवर्ड्स दी पेरीफेरी, किसकी तरफ, पेरीफेरी की तरफ उसका लोकोमोशन होता है। Their number also varies from One to many but is fixed for a species. देखिए क्या है, जो नंबर होते हैं ये क्या होंगे, आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। क्लोरोप्लास्ट के जो नंबर होते हैं अलग अलग देखने को मिलेंगे, और किसी में फिक्स्ड भी होते हैं। क्या किसी में फिक्स्ड भी होते हैं। जैसे कि बात करें under the microscope the following shapes of chloroplast can be easily recognized. अगर हम माइक्रोस्कोप में देखें तो हमें क्लोरोप्लास्ट का जो स्ट्रक्चर होता है, शेप होता है, वो हमें इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, उन्हें हम पता कर सकते हैं। अब जैसे कि बात करें क्लैमिडोमोनास की, क्या क्लैमिडोमोनास की बात करें, उसमें क्या होगा आपका कप लाइक होगा शेप, कप लाइक है। उसके बाद यूलोथ्रोक्स की बात करें तो उसमें ग्रिडल लाइक होता है। क्या होता है? ग्रिडल लाइक होता है। और उसके बाद बात करें हम स्पाइरल बैंड की बात करें तो वो किसमें मिलेगा? स्पाइरोगायरा में मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आता है सैटेलाइट और स्टार शेप्ड, है ना, या तो स्टार शेप या फिर सैटेलाइट फॉर्म में होगा। वो किसमें होगा? जाइगोनीमा में होगा, Zygonema. Reticulate net like, net like किसमें मिलेगा? ऑइडोगोनियम में मिलेगा। क्या? ऑइडोगोनियम में। ये इसमें लिखा है these are shown in figure 6.3 given below. तो देखिए 6.3 में हम आपको दिखाते हैं, तो ये देखिए आपको यहाँ पे कप शेप्ड में दिख रहा होगा, किसमें? क्लैमिडोमोनास में आपको कप शेप्ड दिख रहा है। उसके बाद स्पाइरल आपको किसमें दिख रहा है? ये देखिए स्पाइरल आपको स्पाइरोगायरा में दिख रहा है, क्योंकि इसलिए इसका नाम स्पाइरोगायरा ही पड़ा। फिर उलोथ्रॉक्स में देखेंगे, ये उलोथ्रॉक्स होगा, स्पाइरोगायरा तो ये है, सी है, उल्टा पुल्टा कर दिया इसमें, ठीक है। ये पेरिटियल है, या स्पाइरोगायरा में क्या है, स्पाइरल है। उसके बाद हम देखें डी में देखें तो ये स्टार शेप जो होता है सैटेलाइट या फिर स्टार शेप में देखिए ये क्या है, ये किसमें मिल जाएगा आपका? जाइगोनीमा में मिल जाएगा। किसमें? जाइगोनीमा में मिल जाएगा। उसके बाद रेटिकुलेट फॉर्म में हम किसमें देखेंगे? ओइडोगोनियम में हम रेटिकुलेट फॉर्म में देखने को मिलता है। उसके बाद हम बात करें one important feature of chloroplast is the presence of circular और रिंग लाइक डीएनए। तो ये मैंने आपको बताया था कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है, सर्कुलर रिंग लाइक डीएनए होता है। क्या होता है? सर्कुलर डीएनए लाइक रिंग होता है, ठीक है। हमने जब प्लास्टिड प्लाज्मिड जब पढ़ा था, उसमें क्या नाम है, बैक्टीरिया में, तो उसमें भी आपको सर्कुलर डीएनए देखने को मिला था, रिंग लाइक डीएनए देखने को मिला था। देखिए क्या है, plastids of Euglena, plastids of Euglena, Acetabularia, Chlamydomonas, Chlamydomonas, diatoms, member of Chrysophyceae, Xanthophyceae, ये सारे आपको क्या है, इसमें आपको क्या मिलेंगे, और Phaeophyceae all have been shown to contain circular DNA. तो किन किन में सर्कुलर डीएनए पाया जाता है, तो ये आपको आ, मैंने बता दिया कौन से जो प्लास्टिड होते हैं किसके, यूग्लेनो, यूग्लेना के, एसिटोबुलेरिया के, या फिर क्लेमिडोमोनास के, या फिर डायटम्स के, या मेंबर ऑफ क्रिसोफाइसिया का, फिर या फिर जेंथोफाइसिया का, या फिर फायोफाइसिया का, इन सब में क्या मिलेंगे आपको, सर्कुलर डीएनए मिलेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे chloroplast gives rise to new plastid by simple division. Chloroplast जो होता है आपका, नए प्लास्टिड्स में आ, मतलब किस तरीके से होता है, सिंपल डिवीजन से ही वो राइज करता है, सिंपल डिवीजन से ही ग्रो करता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, chloroplast contain ribosomes of 70S type unlike the those present in the cytoplasm, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको बताया, मतलब अभी हमने पढ़ा था कि जो इसमें साइटोप्लाज्म क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो राइबोसोम्स पाया जाता है वो क्या होता है, सेवेंटी एस टाइप होता है, unlike those present in the cytoplasm, जो कि आपका साइटोप्लाज्म में जो प्रेजेंट होता है ना, उसी तरीके से आपका क्लोरोप्लास्ट में जो होता है वो सेवेंटी एस राइबोसोम्स आपको मिलता है, जो कि क्या सिंथेसिस करता है, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। Ribosomes seventy S type are characteristics of prokaryotic like cyanobacteria, ठीक है। राइबोसोम जो सेवेंटी एस वाला जो राइबोसोम्स होता है वो क्या किसका करेक्टर होता है, प्रोकैरियोटिक सेल का होता है, ठीक है। आपको मालूम भी होगा कि सेवेंटी एस राइबोसोम किसमें पाया जाता है, तो साइनोबैक्टीरिया में या फिर मैं बोलूँ प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया में, प्रोकैरियोट्स में भी पाया जाता है। तो यानी hence it is believed that chloroplast of eukaryotes were needed in cyanobacteria which come endosymbiotic, uh, the course of evolution। यानी हम ऐसा मान सकते हैं कि जो क्लोरोप्लास्ट है वो क्या है, यूकैरियोट्स के अंदर जो आया क्लोरोप्लास्ट, मतलब, अ, जो आपको यहाँ देखने को मिला सेवेंटी एस राइबोसोम, तो वो क्लोरोप्लास्ट के अंदर कैसे आया, यूकैरियोट्स के क्लोरोप्लास्ट में कैसे आया, तो cyanobacteria which become endosymbiotic in the course of, यानी जो साइनोबैक्टीरिया है वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं क्या बना, एक तरीके से सिम्बायोटिक, अ, इवोल्यूशन उनमें देखने को मिला। यानी जो साइनोबैक्टीरिया है वो एल्गी के अंदर एंटर करा और उसने अपना जो राइबोसोम से शेयर करा, देन उसमें जो क्लोरोप्लास्ट था उसके अंदर भी सेवेंटी एस राइबोसोम्स आ गया। तो ये हमें क्या इवोल्यूशन के दौरान देखने को मिलता है, जब क्या होते हैं दो ऑर्गेनिज्म सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहते हैं, जब म्यूचुअल रिलेशनशिप में रहते हैं, यानी वो क्या होते हैं आपस में एक दूसरे को फूड एंड शेल्टर शेयर करते हैं, तो तभी हमें ऐसा देखने को मिलता है कि उसमें कुछ ना कुछ इवोल्यूशन भी देखने को मिलता है। तो आपस में वो कभी-कभी कैरेक्टरिस्टिक्स भी शेयर कर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, पायरेनॉइड्स। क्या है गाइस, पायरेनॉइड्स। पायरेनॉइड्स क्या होता है, तो देखिए plastids of many green algae है प्रोमिनेंट प्रोटीनेशियस ग्रेन्यूल्स कॉल्ड पायरेनॉइड्स। जो कि प्लास्टिड्स होते हैं आपके ग्रीन एल्गी के, उस वो क्या होते हैं, है प्रोमिनेंट होते हैं, किसमें, प्रोटीनेशियस ग्रेन्यूल्स में प्रोमिनेंट होते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, पायरेनॉइड्स कहते हैं, जो कि क्या होता है, around which starch is deposit, जहाँ पे स्टार्च डिपॉजिट होता है, आपको मालूम है प्लास्टिक स्टोरेज, स्टोरेज प्रोडक्ट होता है, देन उसमें क्या है, स्टोरेज होता है, जहाँ पे क्या स्टार्च का जहाँ पे डिपॉजिट होता है वहाँ पे ही आपको क्या मिलेगा, पायरेनॉइड्स बहुत सारे मिलेंगे। और देखिए क्या है, in many cases at simple closely associated with it, और क्या होता है बहुत सारे केसेस में क्या होते हैं, नहीं नहीं, in many cases one can see photosynthetic thylakoids traversing the matrix of the pyrenoids और at least associated with, हाँ। तो देखिए क्या होता है, बहुत सारे केसेस में देखें कि, uh, फोटोसिंथेटिक थाइलाकोइड्स होता है वो ट्रांसवर्सिंग द matrix of the pyrenoids. वो क्या करते हैं, ट्रांसवर्जिंग कर देते हैं मैट्रिक्स पायरेनॉइड्स को, और क्या होता है, लीस्ट क्लोजली एसोसिएटेड विद, और वो क्या होते हैं, बहुत ही कम क्या होते हैं, एसोसिएट करते हैं किससे, फोटोसिंथेटिक थाइलाकॉइड से। कौन, तो पायरेनॉइड्स। देन देखिए क्या है, व्हेन द क्लोरोप्लास्ट डिवाइड, जब क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, डिवाइड हो रहा होता है, तो पायरेनॉइड्स भी क्या होता है, ऑल्सो डिवाइड होता है, है ना, give rise the new pyrenoids. क्या करता है, वो डिवाइड करके एक और नए पायरेनॉइड्स को बनाता है। जब कब कब बनाता है, तो जब क्लोरोप्लास्ट डिवाइड हो रहा होता है। तो ये भी बात याद रखिएगा, पायरेनॉइड्स क्या होता है, तो प्लास्टिड के अंदर क्या होता है, प्रोमिनेंट प्रोटीनेशियस ग्रेन्यूल्स होता है, उसी को पायरेनॉइड्स कहते हैं, है ना, जो कि स्टार्च के में जाके डिपॉजिट, जहाँ स्टार्च डिपॉजिट होता है उधर ही वो देखने को मिलेगा। देन उसके बाद हम आते हैं न्यूक्लियस पे। न्यूक्लियस क्या है, तो न्यूक्लियस तो आपका मेन पार्ट हो गया, क्यों, क्योंकि उसमें सारे जेनेटिक मटेरियल स्टोर न्यूक्लियस में ही आपके होते हैं। तो हम एल्गल न्यूक्लियस की बात कर रहे हैं। देखिए the number of nuclei per cell varies with genera. आपको क्या है कि जो नंबर ऑफ न्यूक्लियस है या न्यूक्लाई है, न्यूक्लाई आपका जो हो गया प्लूरल फॉर्म हो गया ना, न्यूक्लियस सिंगुलर हो गया। तो देखिए क्या है, न्यूक्लाई जो है आपको पर सेल क्या है, बहुत सारे देखने को मिल जाए, अलग अलग, मतलब अलग अलग जेनरा में अलग अलग आपको न्यूक्लाई देखने को मिल जाएंगे, हैं। देखिए क्या है, many algae contain one only one nucleus per cell. क्या होते हैं, बहुत से जो एल्गी होते हैं वो कंटेन क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक न्यूक्लियस कंटेन करते हैं, प्रत्येक सेल में एक न्यूक्लियस कंटेन करते हैं। लेकिन however green alga Cladophora is a multicellular multinucleated, Caulerpa is multinucleated, coenocytic and Vaucheria contains more than one nucleus is multinucleated. तो यहाँ पे कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं, वैसे कुछ एल्गा हैं, ग्रीन एल्गा, जैसे कि क्लैडोफोरा की बात करें, वो क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर भी होता है, साथ साथ मल्टी न्यूक्लिएटिव न्यूक्लिएट भी होता है, यानी बहुत सारे न्यूक्लियस उसके अंदर देखने को मिलते हैं। देन उसके बाद क्लाउरेपा जो होता है वो भी आपका क्या होता है, सॉरी क्लाउरेपा नहीं, कॉलरेपा, कॉलरेपा जो होता है, कॉलरेपा, इसमें भी आपको क्या मिलेगा, मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। इसी तरीके से कोएनोसाइटिक जो होता है और वॉचेरिया होता है, इसमें भी आपको क्या है, मोर देन वन न्यूक्लियस मिलेगा, क्या एक से ज्यादा न्यूक्लियस मिलेगा, यानी मल्टी न्यूक्लिएटेड ये भी होता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, like the eukaryotic plant, like the eukaryotic plant and animal nuclei, क्या होता है, यूकैरियोटिक प्लांट और एनिमल न्यूक्लाई की तरह जो क्या होते हैं, एल्गल सेल एनवेलप्ड होते हैं किसके, double distinct distinct double membrane punctured by pores, ठीक है, वो डबल मेम्ब्रेन के थ्रू क्या होते हैं, एनवेलप्ड होते हैं, लेकिन वो पंक्चर्ड होते हैं, क्या होते हैं, पंक्चर्ड छिद्र होते हैं उसमें, पोर्स, पोर्स के द्वारा पंक्चर हो जाते हैं वो। देन देखिए क्या है, during the interphase, during the interphase, जब उसमें इंटरफेस हो रहा होता है, इंटरफेस वैसा मतलब पोजीशन होता है जिसमें क्या होता है, सेल पूरी तरीके से डिवाइड नहीं हो रखा होता है, लेकिन न्यूक्लियस को छोड़े तो न्यूक्लियस क्या हो रहा होता है, डिवाइड हो रहा होता है, क्या होता है, न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा होता है। तो उसी की बात करें हम, ड्यूरिंग द इंटरफेस में क्या होता है, uncoiled fine chromatin thread are visible in the nucleus. जो अनकॉइल्ड होता है यानी कॉइल्ड नहीं होता, इस तरीके से कॉइल्ड नहीं होता, और क्या होते हैं, वो जो फाइन क्रोमेटिन होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, बिल्कुल फाइन जो क्रोमेटिन्स होते हैं वो क्या होते हैं, न्यूक्लियस में विजिबल होगा, आपको इस तरीके से दिखेगा। कब? जब क्या होगा, सेल इंटरफेस में होगा। क्या होगा? इंटरफेस में, है ना, तब आपको देखने को मिलेगा। क्रोमेटिन क्या होता है? Is a complex of DNA. Chromatin क्या होता है? डीएनए का कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है, डीएनए का कॉम्प्लेक्स होता है। तो देन देखिए क्या है, हिस्टोन्स भी और नॉन हिस्टोन प्रोटीन जो होता है that condenses to form the chromosome during the cell division. अब ये हिस्टोन क्या होते हैं? प्रोटीन्स होते हैं, या फिर नॉन हिस्टोन प्रोटीन जो होते हैं वो क्या करते हैं? कंडेंस होके क्या करते हैं? क्रोमोसोम, क्रोमोसोम्स के साथ में सेल डिवीजन में क्या होते हैं? क्रोमोसोम्स को फॉर्म करते हैं। क्या करते हैं? क्रोमोसोम्स को फॉर्म करते हैं। Many algal cell nuclei contain globular nucleoli. क्या होते हैं? बहुत सारे जो एल्गल न्यूक्लाई होते हैं, एल्गल न्यूक्लाई होते हैं जो कि क्या कंटेन करके रखते हैं? ग्लोबुलर न्यूक्लियोली कंटेन करके रखते हैं। One or more in number sometimes attach to the specific region of the chromosome. क्या होते हैं? एक या एक से ज्यादा नंबर में क्या होते हैं, कभी-कभी जब, अ, क्या हो जाते हैं, अटैच्ड हो जाते हैं किसी स्पेसिफिक रीजन में on the chromosome nucleus nucleolus organiser, तो वो क्या कहलाता है आपका? क्रोमोसोम न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजर कहलाता है, सी एन ओ, है ना। इस तरीके से भी हम याद रख सकते हैं। तो मैनी एल्गल न्यूक्लाई जो होता है जो कि कंटेन क्या करता है? ग्लोबल न्यूक्लियोली। मैंने बता दिया आपको क्या होते हैं, एक से ज्यादा संख्या में होते हैं जहाँ पे वो अटैच हो रहे होते हैं, वो कहाँ पे रीज-, कौन सा रीजन होता है? तो क्रोमोसोम न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजर होता है। न्यूक्लियोलस में भी, uh, may degenerate and disappear during the cell division but reappear during the interphase. क्या होता है? न्यूक्लियस जब क्या होता है, जब डीजनरेट होता है तब उसमें क्या होता है? डिसअपियर हो जाता है। क्या हो जाता है? डिसअपियर हो जाता है, वो दिखता नहीं है। लेकिन जब अब सेल डिवीजन हो रहा होता है या मैं बोलूं ड्यूरिंग इंटरफेस में, वो क्या हो जाता है? दिखने लगता है, है ना, रीअपियर हो जाता है, वापस से दिखने लगता है। उसके बाद देखिए क्या है, इट इज नो, क्या है, now know that the nucleolus is involve in the synthesis of cytoplasmic ribosome. तो आपको ये देख के मालूम चल गया होगा कि मतलब अब हम जान गए कि न्यूक्लियोलस जो होता है वो क्या होता है, इन द मतलब साइटोप्लाज्मिक जो राइबोसोम्स होता है उसके सिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है, है ना, हेल्प करता है, एक तरीके से फॉर्म करने में हेल्प करता है। देन उसके बाद हम बात करेंगे the structure of nucleus, the algal group Euglenophyta and Dinophyta is quite unique. क्या होते हैं, जो स्ट्रक्चर होता है न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर होता है या एल्गल, uh, किसमें, यूग्लेनोफाइटा या डायनोफाइटा में, वो क्या होते हैं, थोड़ा सा अलग होता है। क्या होता है, यूनिक होता है, क्वाइट यूनिक होता है, किसे अलग मतलब डिफरेंट फ्रॉम अदर यूकैरियोट से। जो हम अदर यूकैरियोट्स की बात करें तो उससे क्या है, यूग्लेनोफाइटा डायनोफाइटा का जो न्यूक्लियस होता है वो क्या होता है, यूनिक होता है। During the interphase the nucleus inside its membrane so not uncoiled chromatin fibers but highly. क्या होता है, जब इंटरफेस हो रहा होता है तो न्यूक्लियस होता है ना, न्यूक्लियस उसके अंदर जो मेम्ब्रेन्स होते हैं वो अनकॉइल्ड होते हैं। क्या होते हैं? अनकॉइल्ड क्रोमेटिन फाइबर होते हैं, बट क्या होते हैं? हाईली कंडेंस्ड क्रोमोसोम। लेकिन क्रोमोसोम्स कैसे होते हैं? हाईली कंडेंस्ड होते हैं। क्रोमेटिन कैसा होता है? अनकॉइल्ड होता है, अनकॉइल्ड फाइबर होता है, लेकिन फाइबर्स कैसे होते हैं? हाईली कंडेंस, सॉरी क्रोमोसोम्स कैसे होते हैं? हाईली कंडेंस्ड होते हैं। ये भी बात याद रखिएगा। Further unlike the organism they do not contain histone protein. और सभी ऑर्गेनिज्म की तरह इसमें क्या है कि आपको हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलेगा। क्या? हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलेगा। किसमें? यूग्लेनोफाइटा और डायनोफाइटा में। तो कुछ इसमें आ, यूनिक न्यूक्लियस में आपको ये सारी चीजें देखने को मिलती है। देन उसके बाद आता है the number of chromosomes present in each genus and और species in alga no relation with its systematic position. ठीक है, जो क्रोमेटिन क्रोमोसोम्स में के जो प्रत्येक जीनस में, प्रत्येक ईच जीनस में क्या है या स्पीसीज में हम देखें तो एल्गा का कोई रिलेशन नहीं होता किससे, आ, उसके सिस्टमेटिक पोजीशन में। ठीक है, उसके सिस्टमेटिक पोजीशन से कोई रिलेशन नहीं होता एल्गा के स्पीसीज और जीनस में। देन उसके बाद देखिए क्या है, जो हम ऑर्डर में उसको अरेंज करते हैं ना, आ, तो उसी की बात कर रहे थे हम। देन देखिए क्या है, the smallest number recorded is N two is the highest may be six hundred और मोर। क्या है, जो हमने जब से सबसे छोटा जो रिकॉर्ड करा क्रोमोसोम्स का नंबर, वो क्या होता है दो, और हाईएस्ट हमने कितना, लगभग 600 या 600 से ज़्यादा हमने रिकॉर्ड करा है। ठीक है, एन से हम रिप्रेजेंट करते हैं न्यूक्लियस के आ, क्या कहते हैं जेनेटिक मटेरियल को या क्रोमोसोम्स को हम <clears throat> इंडिकेट करते हैं। देन देखिए क्या है, the size of individual chromosomes is also variable. क्या होते हैं कि जो इंडिविजुअल्स के अंदर जो क्रोमोसोम्स होते हैं उसके साइज के अकॉर्डिंग क्या होते हैं, वेरिएबल, अलग अलग देखने को मिलेंगे। Size of individual chromosome is also variable, अलग अलग साइज के आपको देखने को मिलेंगे। Large chromosomes are found in Oedogonium. Oedogonium में सबसे बड़ा क्रोमोसोम आपको देखने को मिलेगा क्लेडोफोरा में, और छारा में भी आपको ये देखने को मिलेगा, बड़े बड़े क्रोमोसोम्स होते हैं। देन उसके बाद हम आ जाते हैं माइटोकॉन्ड्रिया पे। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, तो देखिए guys, mitochondria, the number of the number of mitochondria in algal cell, the number of mitochondria in algal cells varies in form to many. ठीक है, जो नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया सेल्स होते हैं ना, वो अलग-अलग आपको मिल जाएंगे। ठीक है, अलग-अलग सेल में आपको अलग-अलग मिल जाएंगे। ठीक है, the size and shape also varies widely, और साइज और शेप में भी आपको क्या है, डिफरेंट दिखे, डिफरेंस दिखेगा किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया के, माइटोकॉन्ड्रिया के और किसमें, तो अलग-अलग एल्गल सेल में। देन देखिए क्या है, the ultra sector, ultra structure shows a double membrane. Ultra structure जो होता है वो क्या शो करता है, डबल मेम्ब्रेन शो करता है। The inner one is folded inwardly forming cristae protruding into the lumen. ठीक है, जो इनर जो फोल्ड होता है उसके अंदर, उसके अंदर क्या है, एक क्रिस्टा, क्रिस्टा फॉर्म होता है protruding into the lumen, lumen के अंदर क्रिस्टा फॉर्म होता है। ठीक है, हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात कर रहे हैं। It is believed That mitochondria originated from the endosymbiotic bacteria adapted to intercellular existence inside the central host eukaryotic cells. ठीक है, तो मैंने बताया था क्या होता है ये एंडोसिम्बायोटिक, है ना। तो माइटोकॉन्ड्रिया ऐसा माना जाता है कि वो एंडोसिम्बायोटिक के थ्रू बैक्टीरिया से कुछ चीज़ें जो हैं एडप्ट की गई, इंटरसेलुलर एग्जिस्टेंस को, को एडप्ट की गई। यानी जब वो सेंट्रल होस्ट, जो भी कोई होस्ट होगा उसका यूकैरियोटिक सेल, और मान लीजिए कि इसमें कोई साइनोबैक्टीरिया यानी प्रोकैरियोटिक सेल एंटर करता है और यूकैरियोटिक सेल के अंदर, ये क्या है यूकैरियो, ये क्या है होस्ट है, होस्ट सेल है, जब इसके अंदर एंटर करा तो देन उसमें कुछ उसने अपनी आ, क्या है खूबियाँ कहें या फिर मैं बोलूँ ऐसी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि शेयर करा उसने यूकैरियोटिक सेल में, तो ये कुछ इवोल्यूशंस के पार्ट हैं। अगर हम बात करें क्लोरोप्लास्ट की बात करें तो ये कंटेन क्या करते हैं, डीएनए, आरएनए और सेवेंटी एस राइबोसोम्स कंटेन करते हैं, जो कि क्या करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं। देन उसके बाद गोल्जी बॉडीज की बात करें, क्या गोल्जी बॉडीज क्या होता है, Golgi bodies these are also known as dictyosomes and are widely found in algal cell. इसको हम डाइक्टोसोम्स भी कहते हैं। जब भी डाइक्टोसोम्स आता है तो आप गोल्जी बॉडीज समझ जाइए। और क्या है ये वाइडली मिलेगा आपको एल्गी के एल्गल सेल्स में आपको वाइडली देखने को मिलेगा। अब देखिए क्या है, they are made up of two to twenty lamella और मेम्ब्रेन अरेंज इन स्टैक्स। क्या होता है, दो या दो से बीस जो लैमला होते हैं या मेम्ब्रेन अरेंज होते हैं वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, बना होता है, इनसे मिलके बना होता है गोल्जी बॉडी, है ना। इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से बना जो होता है ना, ये मिलके क्या बनाते हैं, डाइक्टियोसोम्स बनाते हैं, डाइक्टियोसोम्स बनाते हैं, या फिर मैं बोलूँ लैमला बनाते हैं। ये मतलब ये लैमला क्या बनाते हैं, गोल्जी बॉडीज बनाते हैं, गोल्जी बॉडीज, गोल्जी एपरेटस नाम याद होगा ना, बॉडीज, हाँ। देन देखिए क्या है, they play important role in formation of cell wall and in secretion. ठीक है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि सेल वॉल के फॉर्मेशन में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है इनका, है ना, और सेक्रेशन वगैरह में भी इनका बहुत ज़्यादा यूज होता है, फॉर्मेशन होता है। देन देखिए क्या है, फ्लैगला की बात करें, क्या फ्लैगला आ गया। फ्लैगला आपका क्या है कि प्रोकैरियोटिक सेल में एब्सेंट होता है लेकिन यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होता है। देखिए क्या है, flagella are important organelles that confers motility upon the algae. क्या होता है, फ्लैगला जो होता है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल्स होता है जो कि क्या होता है उसकी मोटिलिटी में हेल्प करता है। किसकी, तो एल्गी की मोटिलिटी में हेल्प करता है। A typical flagellum consist of two main parts. जो टिपिकल टाइप के आपके क्या होते हैं, फ्लैगलम होते हैं, फ्लैगला होते हैं, वो क्या होते हैं, दो पार्ट को करते हैं। एक होता है एक्सोनीम होता है, दूसरा होता है कॉलम। क्या होता है, एक होता है एक्सोनीम और दूसरा होता है कॉलम। देखिए क्या है, द एक्सोनीम जो बना होता है वो किससे बना होता है, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। नाइन प्लस टू अरेंजमेंट के बारे में हमने पढ़ा था बैक्टीरिया के चैप्टर में, जिसमें आप चाहे तो देख सकते हैं उसमें जाके। और microtubules and covered by a plasma membrane. क्या होते हैं उसमें, माइक्रोट्यूबुल्स का जो अरेंजमेंट होता है, माइक्रोट्यूबुल्स का अरेंजमेंट होता है, ट्यूबुल्स का अरेंजमेंट होता है, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है, जो कि किससे कवर्ड होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कवर होता है। देन देखिए क्या है, the flagellar column is a tunnel like structure. Flagellar column जो होता है वो कैसा होता है, टनल लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये जो फ्लैगुलर कॉलम होता है इस तरीके से टनल लाइक स्ट्रक्चर होता है एक जगह से दूसरी जगह, है ना, टनल लाइक स्ट्रक्चर होता है सेल के अंदर, सेल वॉल होता है, सेल वॉल में। एंड देन क्या है, which the flagella enters the cell. जब क्या होता है, फ्लैगला क्या होता है, सेल के अंदर एंटर करता है और क्या होता है, there are different types of flagella based upon the presence और एब्सेंस ऑफ हेयर, ठीक है। तो उसके हेयर के बेसिस पे आपको दो कई टाइप, टाइप के क्या मिल जाएगा, अलग-अलग टाइप के फ्लैगलास देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए क्या है, पहला देखिए flagella without tiny hair it on its surface is known as V plus या फिर एक्रोनिमेटिक, एक्रोनिमेटिक फ्लैगला कहता है, जिसके ऊपर क्या हो, टीनी हेयर्स ना हो, क्या हो, टीनी हेयर्स ना हो, एब्सेंट हो, वैसे फ्लैगला क्या कहलाते हैं, एक्रोनिमेटिक फ्लैगला कहलाते हैं। ये बात याद रखिएगा। एंड दोज जिसके पास हेयर होते हैं उसको क्या कहते हैं, जो, जो हेयर होते हैं उसको मैस्टिजेनोम गोनेमेंस कहलाते हैं, मैस्टिगोनेम्स कहलाते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, टिंसेल एंड पेंटोनिमिक, पेंटो, पेंटोनम, पेंटोनोमेटिक, है ना, पेंटोनोमेटिक कहलाता है। देन उसके बाद देखिएगा depending upon the length of the flagella they may be isokont, ठीक है। अगर हम बात करें लेंथ के पे डिपेंड जब करता है, अगर उसकी लेंथ बड़ी है छोटी है तो उसके अकॉर्डिंग हम कैसे डिवाइड करते हैं उसको, क्लासीफाई करते हैं। तो देखिए आइसोकॉन्ट जो होता है वो क्या होता है, जब क्या हो दो फ्लैगला इक्वल हो तो वो क्या कहलाएंगे, आइसोकॉन्ट कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, आइसोकॉन्ट कहलाएंगे। अगर मैं बात करूं दो फ्लैगला अनइक्वल हो, दो फ्लैगला क्या हो, अनइक्वल हो, तो वो क्या कहलाएंगे, यहाँ देखिए जब दो फ्लैगला अनइक्वल हो तो वो कहलाएंगे एन आइसोकॉन्ट कहलाएंगे, यानी इस तरीके से और इस तरीके से क्या कहलाएंगे, एन आइसोकॉन्ट कहलाएंगे, ठीक है। ये बात याद रखिएगा, आइसोकॉन्ट। हाँ, उसके बाद देखिए guys, they are means of locomotion for motile cells. तो इसका मतलब बस यही है इनका कि वो एक तरीके से लोकोमोशन बना के रखता है, सेल के अंदर लोकोमोशन प्रोवाइड कराता है या फिर सेल को मोटाइल कराता है। Algae found in all division except Rhodophyta. तो एल्गी के जो अगर हम बात करें एल्गी में जो आपका क्या मिलता है, algae found in all, they are means of locomotion for motile algae found in all division except Rhodophyta. हाँ, तो ये जो आपका फ्लैगला है, आप अगर हम बात करें लोकोमोशन के लिए सभी एल्गी में आपको देखने को मिलेगा, यूकैरियोटिक एल्गी में, लेकिन एक यूकैरियोटिक और एल्गी है जिसमें क्या है, रोडोफाइटा में आपको नहीं मिलेगा देखने में। द एल्गा में, द एल्गा में इटसेल्फ भी मोटाइल, क्या होता है, एल्गा अपने आप को क्या करता है, मोटाइल करके रखता है। जैसे कि अगर हम बात करें यूनिसेलुलर हो या कॉलोनियल एल्गी हो, At some stages in its life cycle product reproductive motile cells. क्या होते हैं कि एक लाइफ में एक समय आता है, एक स्टेज आता है ऐसा एल्गी के अंदर जिसमें क्या होता है वो साइकिल प्रोड्यूस करते हैं, एक तरीके से रिप्रोडक्टिव मोटाइल सेल्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसे हम जूस्पोर्स भी कहते हैं या गैमेट्स भी कहते हैं। वो क्या होते हैं, मोटाइल होते हैं, मोटाइल होते हैं। Some green algae and the membranes of Phaeophyta, Chrysophyta, Dinophyta show two flagella and one smooth surface and the other with fine hairs. देखिए क्या है, कुछ जो ग्रीन एल्गा के जो मेंबर्स हैं जैसे फायोफाइटा, क्रिसोफाइटा या डायनोफाइटा की बात करें तो इसमें दो है फ्लैगला मौजूद होते हैं और क्या होता है एक स्मूथ सरफेस होता है and the hair with fine hair, और उसमें क्या है फाइन हेयर्स आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद हम बात करें, उसके बाद हम बात करें आई, आई स्पॉट की बात करें, हाँ आई स्पॉट ही है इसके बाद, ठीक है। आई स्पॉट्स की बात करें तो देखिए क्या है, motile cells of algae belonging to Chrysochlorophyta, Phaeophyta, Euglenophyta. जो मोटाइल सेल्स होते हैं जो कि बिलोंग करते हैं किससे, क्रिसोफाइटा या फायोफाइटा या फिर यूग्लेनोफाइटा से बिलोंग करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, Chrysophyta contain red coloured eye spot. तो यानी वैसे जो सेल, मतलब जो सेल होते हैं जो कि क्या होते हैं मोटाइल सेल होते हैं और जो कि बिलोंग करते हैं क्रिसो क्लोरोफाइटा, फायोफाइटा और यूग्लेनोफाइटा से बिलोंग करते हैं। तो क्रिसोफाइटा क्या कंटेन करके रखता है, red coloured eye spot contain करके रखता है। In some algae, in some algae eye spot में डिफरेंट में form a part of chloroplast. ठीक है, क्या होता है कि कुछ एल्गी में आई स्पॉट जो होता है वो क्या होता है, पार्ट होता है किसका, क्लोरोप्लास्ट का ही पार्ट आपको देखने को मिल जाएगा। And it's it is located in the base of the flagellum. जो फ्लैगलम का या फ्लैगला का जो बेस होता है वहीं पे आपको ये आई स्पॉट देखने को मिल जाएगा। अगर, और क्या है, but in Euglena is quite distinct and away from the chloroplast. लेकिन जब हम यूग्लेना की बात करते हैं तो वो क्या है, वो क्लोरोप्लास्ट से थोड़ा दूर देखने को मिलेगा या फिर दूर होता है। एंड देन देखिए क्या है, the common type of eye spot as found in green algae. जो common type of eye spot होता है वो ग्रीन एल्गी में किस में पाया जाता है, तो क्लेमिडोमोनास में आपको मिलेगा। Appear to have a row of orange coloured lipid granules. क्या होता है ये एक तरह से ऑरेंज कलर्ड का लिपिड ग्रेन्यूल्स का क्या होता है, रो होता है, मतलब रो की तरह दिखता है। और क्या है वो पार्ट होता है किसका, थाइलोकॉइड्स का पार्ट होता है। Anterior portion of the chloroplast that contain carotenoid. और जो एंटीरियर पोर्शन होता है क्या होता है, एंटीरियर पोर्शन होता है उसमें क्या है, क्लोरोप्लास्ट को कंटेन करके रखता है। जो क्लोरोप्लास्ट कंटेन होता है उसको क्या मतलब क्लोरोप्लास्ट जो कंटेन करके रखता है वो होता है कैरोटेनॉइड। अब गाइज आ जाते हैं हम मॉर्फोलॉजी पे। देखिए मॉर्फोलॉजी क्या है, एल्गी की मॉर्फोलॉजी की बात करें, algal show a wide range of diversity of organisation. Algal जो है wide range of diversity show करता है।
आ, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ their thallus, उसके जो थैलस में जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके थैलस के अकॉर्डिंग बहुत ही ज़्यादा उसमें आपको रेंज देखने को मिलेगा। The algal thallus ranges from being a simple unicellular form to multi nuclear cell differentiated form. जो एल्गल थैलस होता है वो क्या होता है, उसका जो रेंज देखें वो कहाँ से कहाँ तक होगा आपका, सिंपल यूनिसेलुलर से मल्टी सेलुलर वेल डिफरेंशिएटेड फॉर्म में भी आपको देखने को मिल जाएगा। In between the two extremes there is a range of colonial filamentous form. क्या होते हैं कि अगर हम बात करें दो एक्सट्रीम रेंज की बात करें तो उसमें से क्या है कुछ कॉलोनियल, कॉलोन, उसमें से क्या है कि कॉलोनियल फिलामेंटस फॉर्म में भी आपको मिल जाएँगे। In the following text you will study, you would study about the, sorry, detail about the different type of thalli in algae. ठीक है, हम डिफरेंट डिफरेंट थैली में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट थैली को पढ़ेंगे। एल्गी में हम डिफरेंट डिफरेंट थैली को पढ़ेंगे। थैली क्या है, थैलस को का जो सिंगुलर पार्ट होता है उसे हम थैली कहते हैं। देन देखिए क्या है, based upon the number of cells, अगर हम सेल्स के नंबर पे बात करें, their association and degree of differentiation with each other, the algal thallus can be classified into, into the following types. क्या है कि उसके हम नंबर ऑफ सेल्स के अकॉर्डिंग देखें या फिर association of degree of differentiation में देखें या मतलब एल्गल के थैलस के अकॉर्डिंग देखें तो उसको हम कई तरीके से डिफ्रेंशिएट करते हैं। देखिए क्या क्या है, क्लासीफाई करते हैं। तो पहला देखिए क्या है, यूनिसेलुलर फॉर्म में। यूनिसेलुलर फॉर्म देखिए क्या है, the thallus of these forms are reduced to one cell, these can be, can be of the following sub types. तो इसमें दो सब टाइप्स मिल जाएँगे आपको। देखिए द थैलस जो होते हैं वो क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं, सेल को रिड्यूस करते हैं। देखिए दो सब टाइप क्या क्या होते हैं, देखिए क्या है, these cells lack rigid cell wall and form cytoplasmic proto, projection. क्या होते हैं, राइजोइडल क्या होते हैं आपके, ये होते हैं सेल वॉल होते हैं और क्या होते हैं, रिजिड सेल वॉल होते हैं, जो कि साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शन में आपको मतलब साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शन ये फॉर्म करते हैं। जैसे कि राइजो, राइजो क्राइसिस में आपको देखने को मिल जाएगा ये राइजोइडल के। अब आते हैं प्रोटोकोकोइडल, है ना। प्रोटोकोकोइडल में देखिए क्या है, किस प्रकार से इसमें प्रोटोकोकोइडल में यूनिसेलुलर ही है ये भी। तो these are simplest non motile cells and lack organise nucleus and plastid. ये क्या होते हैं, ये सबसे सिंपलेस्ट होंगे, नॉन मोटाइल सेल्स होंगे इसके अंदर और लैक ऑर्गेनाइज न्यूक्लियस होगा इसके अंदर और प्लास्टिड भी लैक ऑर्गेनाइज होगा। उसके बाद हम बात करें फाइटो फाउंड इन साइनोफाइटा, ये क्या है, साइनोफाइटा में जो फाउंड होता है वो क्या होता है, साइनोकोकस होता है। और क्लोरोफाइटा में जो फाउंड होता है वो क्लोरो, क्लोरेला होता है। The shapes of the protococcoidal unicell may range from the circular as in bacillo, बेसिलेरियोफाइटा आपका जो प्रोको प्रोटोकोकोइडल शेप है यूनिसेलुलर जो है, वो उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट रेंज में देखने को मिलेंगे। क्या? जैसे कि अगर वो सर्कुलर हुआ तो वो क्या होगा? बेसिलेरियोफाइटा होगा। अगर वो ट्रायंगुलर होगा तो वो क्या होगा? टेट्रागोंडियम होगा, या फिर गोनी गोनियो क्लोरिस होगा तो वो क्या होगा? जेंथोफाइसिया होगा, या फिर एलोंगेट करेगा basal attachment disc as in Characeum, क्या है? कैरेसियम, जिसे हम क्लोरोफाइसिया कहते हैं। बेसल डिस्क अटैचमेंट ये आपको बैक्टीरिया वाले चैप्टर में देखने को मिला था। कल जाने दिए, इस तरीके से होता है, इस तरीके से, इस तरीके से, हाँ, इस तरीके से बेसल डिस्क अरेंजमेंट होता है। खैर जाने दिए इसको, हम डीप में नहीं जाएंगे। देन देखिए क्या है, उसके बाद आता है हमारा फ्लैगलेटेड यूनिसेलुलर फॉर्म। क्या आता है guys? Flagellated unicellular form. Flagellated unicellular form क्या होता है? तो देखिए, these cells have flagella that facilitate them to move. इनके पास क्या होता है? फ्लैगला होता है जो कि फैसिलिटी देता है, एक प्रकार का मूवमेंट की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, जैसे कि क्लैमिडोमोनास में। Chlorophyceae is a typical example of unicellular motile algae. और क्लोरोफेसिया जो होता है, क्लैमिडोमोनास ऑफ क्लोरोफेसिया, क्लोरोफेसिया का जो क्लैमिडोमोनास होता है एक तरीके से टिपिकल एग्जांपल है यूनिसेलुलर मोटाइल एल्गी का। उसके बाद आता है कॉलोनियल। कॉलोनियल की बात करें तो when a cell divides and the daughter cells formed remain together within the common mucilage mass, it is known as a colony. अब क्या होता है, जब क्या होता है सेल डिवाइड हो रहा होता है, सेल डिवाइड हो रहा होता है तो उसमें क्या होता है, सेल इस तरीके से डिवाइड होता है तो उसमें क्या होता है, डॉटर सेल क्या होता है, अलग नहीं होता, डॉटर सेल अलग नहीं होता है, वो जुड़ा ही रह जाता है, जुड़ा ही रह जाता है। तो वो क्या एक तरीके से चेन फॉर्म करता है, चेन फॉर्म करने के बाद एक तरीके से एक कॉलोनी फॉर्म कर देता है, है ना, जिसका क्या होता है म्यूसिलेज मास होता है, है ना। तो ये क्या होता है, एक कॉलोनी फॉर्म करता है। कॉलोनी क्या होता है, may contain large number of cells, इसमें बहुत सारे सेल्स कंटेन करके रख सकता है। Some it may be so big that one can see it with unaided unaided eyes, यानी कुछ इतने बड़े हो सकते हैं, वो कुछ इतने बड़े हो सकते हैं, इतने सारे सेल हो सकते हैं जो कि हमें क्या है अनएडेड आई से भी क्या है दिख सकते हैं, यानी बिना माइक्रोस्कोप की मदद से भी हमें दिख सकते हैं, नंगी आंखों से भी दिख सकते हैं। In this type of thallus Organization, motile flag, flagellate cells aggregate to simple colonies in which form in which the daughter cells remain together within mucilage. अब क्या होता है कि जो ये थैलस Organization होता है या फिर टाइप ऑफ थैलस Organization, उसमें उसमें क्या होता है, मोटाइल फ्लैगलेटेड सेल होगा जो कि एग्रीगेट टू सिंपल कॉलोनीज, यानी क्या एग्रीगेट करेगा, सिंपल कॉलोनीज फॉर्म करेगा, एग्रीगेट करेगा, जिसमें क्या होगा, डॉटर सेल होगा रिमेन टुगेदर विथ म्यूसिलेज। क्या होगा, डॉटर सेल म्यूसिलेज के साथ चिपका होगा, है ना, म्यूसिलेज सीट के साथ चिपका होगा। देन देखिए क्या है, द कॉलोनीज में अकर एज प्लेट लाइक। क्या होता है, कॉलोनीज किस किस तरीके से अकोर होते हैं, तो प्लेट लाइक की बात करें तो गोनियम में होता है, अगर हम स्फेरिकल ग्रुप की बात करें तो पेंडोरिना में होता है, अगर म्यूसिलेज स्फेयर की बात करें तो इन विच सेल्स, मतलब पेंडोरियम, पेंडोरिना और mucilage spheres in which cells are spread below the surface and interconnected by plasmo protoplasmic threads. तो क्या होते हैं जो प्लाज्मिक सेल्स जो होते हैं अरेंज होते हैं किसमें, सरफेस किससे इंटरकनेक्टेड होते हैं प्रोटोप्लाज्मिक थ्रेड के। तो ये आपको वॉल्वॉक्स में देखने को मिलेगा। In such some member such as Pediastratum and Scenedesmus cells are arranged on a self regulated koenobia wherein they occur together as aggregates. तो क्या होता है, जैसे कि हम बात करें कुछ मेंबर देख लें, पेडिस्ट्रेटम की मेंबर, पेडियास्ट्रम की बात कर रहे हैं हम, जिसमें और क्या क्या है, सिंड्रे, सिंडेसम, क्या है सिंडेसम सेल्स जो होते हैं जो कि अरेंज होते हैं किस तरीके से, नॉन फ्लैगलेटेड को कोएनोबिया की तरह मतलब अरेंज होते हैं, मतलब उसमें नॉन फ्लैगलेट नहीं होते एंड देन क्या होते हैं आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। बात करें हम टेट्रास्पोरल ग्रुप की बात करें, टेट्रास्पोरल ग्रुप की बात करें तो the kind of organisation is seen in member of Cyanophyta such as Microcystis. जो ऑर्गेनाइजेशन होता है एक तरह का ऑर्गेनाइजेशन होता है जिसमें क्या होता है जो मेंबर्स होते हैं साइनोफाइटा के वो क्या होते हैं माइक्रोसिस्टिस होते हैं। The genera cells are embedded in mucilage and non motile colony. जो और कौन से जेनरा में कौन से जेनरा ऑफ सेल्स होते हैं जो कि एम्बेडेड होते हैं किसमें, म्यूसिलेज एम्बेडेड होते हैं किसमें, नॉन मोटाइल कॉलोनीज में, है ना। Cells are embedded in genera cells जो होते हैं वो किसमें एम्बेडेड होते हैं, म्यूसिलेज में एम्बेडेड होते हैं, जो कि फॉर्म करते हैं नॉन मोटाइल कॉलोनीज, यानी वो कॉलोनीज मूवमेंट नहीं कर सकती, ऐसा मान लीजिए। The term is not true description as not all the colonies have only four cells. ऐसा मान लीजिए कि ये जो टर्म है जो कि दे रखा है, जैसे कि description not true in description और not all colonies have four cell, ऐसा नहीं है कि सारे कॉलोनीज में क्या हो चार ही सेल अकोर होते हो, चार ही सेल रहते हो, ऐसा नहीं होता है। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, कुछ जैसे राइजोक्राइसिस है यहाँ पे, राइजोडल का राइजोक्राइसिस क्या बनाता है, ये क्या बनाता है, ये कॉलोनी बनाता है, क्या बनाता है, कॉलोनी बनाता है। तो ये different different types of colonies है। ये राइजोडल का कॉलोनी है, क्लोरेला का कॉलोनी है, ये क्या है क्लेमिडोमोनास का कॉलोनी यहाँ पे बनाता है। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से कॉलोनी फॉर्म करते हैं, ये गोनियम बनाते हैं, फिर पेंडोरिना बनाते हैं, फिर देखिए क्या है, ये क्या है पेडिस्ट्रेटम है ना, फिर सेंडेसम, सिंडेसम, ये सारे क्या है कॉलोनीज हैं। ये देखिए किस तरीके से आपस में जुड़े हैं, जिसमें किसी में फ्लैगला निकला पड़ा है बाहर की तरफ, किसी में फ्लैगला नहीं है। तो ये कुछ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशंस हैं, ठीक है। अगला बात करें हम फ्लैग, फ्लैगमेंटोअस की बात करें। Flagellatous type of thallus is obtain when algal cell divide only cross wise. जब क्रॉस वाइज क्या होता है, एल्गल सेल या फिलामेंटस टाइप्स ऑफ थैलस क्या होता है, ऑब्टेन, ऑब्टेन होता है कब, एल्गल सेल जब क्या होता है क्रॉस वाइज डिवाइड हो रहा हो, है ना, क्रॉस वाइज जब डिवाइड होता है तो फिलामेंटस टाइप ऑफ थैलस जो होता है वो ऑब्टेन किया जाता है without being separated from each other from a linear row of cell. क्या होता है, बिना क्या होता है एक दूसरे से अलग हुए क्या करते हैं, एक linear row of cell form करते हैं। Filamentous type of organization is quite common in algae. Filamentous type of organization is quite common in algae and there are levels of structural and organization organizational differentiation of these forms. क्या होते हैं कि जो फिलामेंटस टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है वो क्वाइट कॉमन होता है, किसमें, Algae में क्वाइट कॉमन होता है। और जो लेवल ऑफ स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन होता है उनमें वो डिफरेंशिएशन इन these form, पता है इन फॉर्म में क्या होगा, डिफरेंशिएशन मतलब अल, अलग दिखेगा, ऑर्गेनाइजेशनल डिफरेंशिएशन आपको अलग देखने को मिलेगा फिलामेंटस टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में। These may range from single unbranch, क्या है इनका रेंज कहाँ से कहाँ तक होगा, तो सिंगल अनब्रांच से लेके फ्री लिविंग से लेके अटैच से लेके, जो कि हम आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में। अनब्रांच की बात करें, फिलामेंट अनब्रांच फिलामेंट्स की बात करें फिलामेंटस में ही, in this type of thallus the filament do not branch and remain as a single row of cell. क्या होता है कि एक इस प्रकार का थैलस बनाते हैं वो, जिसमें क्या होता है फिलामेंट्स क्या होते हैं ब्रांच नहीं करते खुद को, एक तरीके से सिंगल रो में सस्टेन करके रखते हैं अपने आप को, ऐसा समझ लीजिए। This single filaments में comprise of a un uniserial uniseriate row of cells embedded in mucilage in seen in Nostoc and Ulothrix. ये क्या होते हैं, ये जो सिंगल फिलामेंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, यूरिसेट रो में होते हैं। क्या है, यूनिसेरिएट रो में होते हैं, जो कि सेल्स को क्या करते हैं एम्बेडेड करके रखते हैं, किसमें, म्यूसिलेज में, है ना, जो कि किसमें होता है, आपको किसमें देखने को मिलेगा, नॉस्टॉक और यूलोथ्रॉक्स में देखने को मिलेगा। अभी हम इसके फिगर को भी देखेंगे। It may show a simple model of differentiation as so intermediary cells and modified of into heterocyst you would study in detail about Nostoc about in sub section में हम पढ़ेंगे इसका, जब डिवीजन पढ़ेंगे उसमें पढ़ेंगे हम। तो देखिए क्या है, ये एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल मॉडल होता है डिफरेंशिएशन का, जिसमें इंटरमीडिएटरी सेल क्या होता है मॉडिफाई हो जाता है किसमें, हेट्रोसिस्ट में। हेट्रोसिस्ट हमने बताया था एक यूनिक टाइप ऑफ सेल होता है, एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ सेल होता है। तो वो किसमें हो जाता है, जब वो आ, क्या होता है मैच्योर होने लगता है, मतलब एक तरीके से उसमें क्या था फाइकोब्लिजोम्स क्या था ध्यान नहीं आ रहा, देन वो हट जाता है तो देन वो हेट्रोसिस्ट बन जाता है, और जिसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अब बात करें हम फिलामेंटस अटैच की बात करें, जब फिलामेंटस क्या होते हैं अटैच्ड होते हैं। In some genera of filamentous algae the basal is differentiated into specialized structure called hold fast that facilitate attachment of the filament of the substratum such as rock. देखिए क्या है, जेनरा ऑफ फिलामेंटस एल्गी, जो फिलामेंटस एल्गी के जेनराज होते हैं वो क्या है, basal cells is differentiated into specialized structure. जो उसका जो बेसल सेल होता है ना गाइस, वो क्या होता है, डिफरेंशिएट करता है क्या, किसके, उसके स्ट्रक्चर को, उसके स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर को डिफरेंशिएट करता है। देखें जैसे कि जिसे हम होल्ड फास्ट कहते हैं, जो कि फैसिलिटेट करता है किसे, attachment of the filament to the substratum. क्या करता है वो अटैच करके रखता है, सबस्ट्रेटम से अटैच करने में हेल्प कर, करता है। कौन, फिलामेंट, ये जो आपका फिलामेंट है, हाँ, रॉक पे हो गया या फिर वाटर के अंदर हो गया, कहीं पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। Such an arrangement of observation in Ulothrix, इसी तरह का ऑब्जर्व, ऑब्जर्व हम यूलोथ्रॉक्स में भी करते हैं, यूलोथ्रिक्स, ठीक है। In this even the apical cells are morphologically distinct, the rest of the cells are broader shape. अब जो इसका एपिकल सेल होता है वो मॉर्फोलॉजिकली क्या होता है, डिस्टिंक्ट होता है किसमें, रेस्ट ऑफ द सेल, यानी जो बाकी सेल है उनसे क्या होगा मॉर्फोलॉजिकली इनका जो एपिकल सेल है जहाँ से वो ग्रो होता है वो क्या होगा, अलग देखने को मिलेगा। आर बॉर्डर इन शेप, क्या होता है, broader in shape, sorry border नहीं ब्रॉडर, वो क्या होता है, बड़ा भी होता है, साइज में बड़ा भी होता है। The vegetative cells undergo several division of the zoospore that acts as a mode of asexual reproduction. तो हम बात करें वेजिटेटिव सेल की, वो क्या होता है जब वो डिवीजन में जाता है और क्या कहता है, फॉर्म करता है किसे, जूस्पोर फॉर्म करता है। तो ये क्या होता है एज ए एक्ट किस कौन से मोड ऑफ, अ, Reproduction फॉर्म करता है, तो मोड ऑफ असेक्सुअल Reproduction, अ, की तरह एक्ट करता है, ठीक है। जब क्या करता है, जब सेल डिवीजन में जूस्पोर फॉर्म करता है, ठीक है। तो ये देखिए in, in unbranched filament, filamentous form, in unbranched filamentous form, filamentous form genus Oedogonium and Chlorophyceae shows a still higher level of structural and functional differentiation. जो क्या होता है अनब्रांच फिलामेंटस फॉर्म जो होता है किसमें, जीनस ओइडोगोनियम में या फिर क्लोरोफिसिया में, एक तरीके से क्या करता है, so still higher level of structural organisation, uh, show करता है, क्या, higher level of structural and functional differentiation, uh, show करता है। It is an unbranched filamentous thallus that, uh, remains attach to the substratum. ये क्या होते हैं, ये अनब्रांच फिलामेंट्स होते हैं, अनब्रांच फिलामेंट्स होते हैं जो कि क्या होते हैं, थैलस जो इनका होता है वो क्या होता है, अटैच होता है किससे, सबस्ट्रेटम से अटैच होता है with the help of hold fast. मैंने बताया था होल्ड फास्ट क्या होता है, होल्ड फास्ट की वजह से ही वो अटैच कर पाता है अपने आप को, अपनी बॉडी को। देन देखिए क्या, growth of the filamentous is due to certain specialised cells of filamentous known as cap cell. जो, अ, ग्रोथ होता है किसका, फिलामेंट्स का ग्रोथ होता है किसमें, अ, सर्टेन स्पेशलाइज्ड सेल के अंदर, जिसे, जिसे हम क्या कहते हैं, अ, कैप सेल कहते हैं। क्या कहते हैं, cap cell, which are called as they are rings, uh, like structure. इसलिए हमें इसे क्यों कहते हैं, क्योंकि उसका जो स्ट्रक्चर होता है रिंग लाइक होता है या कैप लाइक होता है, अ, उसके वॉल के ऊपर है, तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, कैप सेल्स कहते हैं। These cells में डिवाइड सेवरल टाइम्स, क्या होता है ये सेल्स क्या होते हैं, सब, अब बहुत सेवरल टाइम्स में डिवाइड कर रहे होते हैं, and the number of caps indicate the number of times they have divide. तो उसमें जितने भी कैप्स आपको देखने को मिलेंगे उससे आपको क्या मालूम चलेगा कि वो उतने ज़्यादा बार नंबर बार क्या है वो अपने आप को डिवाइड करा है। तो एक तरीके से हम इंडिकेटर के, अ, मतलब एक एज ए इंडिकेटर मान सकते हैं, उसको हम पता कर सकते हैं।
देन देखिए उसके बाद आता है हमारा ब्रांच फिलामेंट आता है। क्या आता है? ब्रांच फिलामेंट की बात करें तो ब्रांच फिलामेंट में क्या है, branching is seen in several genera of alga is in primary two species. Branching जो है आपका मोस्टली आपके सब बहुत सारे जेनरा में देखने को मिलेगा एल्गा के। अगर हम प्राइमरी दो टाइप्स के एल्गा की बात करें, जैसे कि मतलब ब्रांचिंग की बात करें तो पहला हमारा फॉल्स ब्रांचिंग, दूसरा हमारा ट्रू ब्रांचिंग। एग्जाम्पल हमारा वोचेरिया है, जिसमें क्या है, false branching is observed in member of Cyanophyta when the trichome breaks the trichome, trichome breaks within the mucilaginous sheath and one or both the ends show lateral growth and form the false branch. देखिए होता क्या है, जो फॉल्स, फॉल्स ब्रांचिंग कैसे फॉर्म होता है, जो कि ऑब्जर्व आपको दिखेगा, किसमें ऑब्जर्व मिलेगा, साइनोफाइटा के अंदर आपको देखने को मिलेगा। जो कि ट्राइकोम होता है, ट्राइकोम क्या करता है, ब्रेक कर देता है, किससे कर देता है, मतलब ब्रेक कर देता है म्यूसिलेजिनस शीथ को, है ना। और एक तरीके से जो एंड होता है, एंड शो करता है, लेटरल ग्रोथ शो करता है, जो उसका जो एंड होता है लेटरल ग्रोथ शो करता है। तो इस तरह का जो फॉर्मेशन होता है, फॉर्म होता है, वो क्या होता है, फॉल्स ब्रांचिंग होता है, है ना, जिसमें म्यूसिलेजिनस शीथ को ट्राइकोम ब्रेक कर देता है और क्या होते हैं, आपस में एक दूसरे कनेक्टेड शो करते हैं, दिखाते हैं। It is also formed when trichome, trichome क्या होता है, फिलामेंट होता है, continues growing beneath the heterocyst so that both the rows of cellular appearance as false branch. क्या है कि जो आपका जो ट्राइकोम फॉर्म, ये क्या है, कब फॉर्म होता है फॉल्स ब्रांच, तो जब क्या होता है, ट्राइकोम क्या होता है, कंटिन्यू ग्रो कर रहा होता है, किसके अंदर, हेटेरोसिस्ट के अंदर ग्रो कर रहा होता है, और both the rows of the cells appear as a false branch. तो क्या है, ये स-, जो, अ, रोज सेल के रोज जो दिखते हैं आपको, वो एज ए कैसे दिखते हैं, फॉल्स ब्रांच की तरह दिखते हैं। उसके बाद हम बात करें in genera such as Cladophora, जो क्लेडोफोरा होता है, या फिर बात करें filaments are branch that, uh, give a dense fluffy appearance, uh, to the thalli. जो क्लेडोफोरा है आपका, क्लेडोफोरा में आपके फिलामेंट्स कैसे दिखेंगे, किस तरीके से ब्रांच होंगे, तो एक तरीके से डेंस, डेंस होंगे और क्या होंगे, उसका अपीयरेंस जो होगा, उसके थैली का जो अपीयरेंस होगा वो ज़्यादा फ्लफी दिखेगा। 6.6 फिगर में आपको दिखाऊँगा अभी मैं। It also shows a acropetal mode of branch formation. Example की बात करें, the young branch is closest to the apex, है ना। जो क्या होता है कि एक्रोपेटल होता है मोड ऑफ ब्रांच फॉर्मेशन, जब ब्रांच का फॉर्मेशन होता है तो उसमें जो यंगेस्ट ब्रांच होता है वो क्लोजेस्ट होता है किसके, एपेक्स के क्लोजेस्ट होता है। फिर आता है हेट्रो, हेट्रोट्रिकोस फॉर्म। हेट्रोट्रिकोस फॉर्म किस टाइप का होता है, तो देखिए, when some cells of a filament divide vertically, vertically it, uh, it results in a branch. क्या होता है, जब क्या होता है, सेल्स क्या होते हैं, डिवाइड हो रहे हैं, उसके फिलामेंट डिवाइड हो रहे हैं, क्या वर्टिकली डिवाइड हो रहे हैं, तो क्या होता है, वो आपको क्या दिखेंगे, एक तरीके से ब्रांच फॉर्म करते हुए दिखेंगे। Many filamentous form show extensive branching of the main filament giving its is a bushy appearance. क्या होता है, बहुत सारे जो फिलामेंट्स होते हैं, फिलामेंट्स फॉर्म होते हैं, वो क्या होते हैं, एक्सटेंसिव ब्रांचिंग करते हैं और एक तरीके से फिलामेंट को क्या देते हैं, ब्लसी अपीयरेंस देते हैं। In some algae the branches of the base remain horizontal. तो कुछ एल्गी में आपको क्या होगा देखने को मिलेगा, जो बेस होते हैं वो क्या होते हैं, हॉरिजॉन्टल देखने को मिलेगा। क्या होगा, बेस क्या होगा, हॉरिजॉन्टल देखने को मिलेगा और बॉडी क्या होगा, वर्टिकल देखने को मिलेगा। देखिए attach to the substratum known as prostrate system. जब वो क्या होता है, सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं तो ऐसे सिस्टम को हम क्या कहते हैं, प्रोस्टेट सिस्टम कहते हैं, प्रोस्टेट से सिस्टम कहते हैं। फॉर्म व्हेन इरेक्ट क्या है, फॉर्म व्हेन इरेक्ट और वर्टिकल ब्रांच्ड फिलामेंट अराइज। क्या होता है जब, और क्या करते हैं वो एक इरेक्ट सिस्टम फॉर्म करते हैं। कब, जब वर्टिकल नहीं, जब वर्टिकल क्या होता है, ब्रांच फिलामेंट अराइज होता है तो क्या होता है, एक इरेक्ट सिस्टम फॉर्म करते हैं। देखिए क्या है अगला, the type of body, the type of body is known as heterotrichous habit. तो इस टाइप के बॉडी को ही हम क्या कहते हैं, इस टाइप के बॉडी फॉर्म को ही हम क्या कहते हैं, हेट्रोट्रिकोस हैबिट कहते हैं। Heterotrichous habit is the most developed filamentous construction in algae. तो हेट्रोट्रिकोस हैबिट जो होता है वो क्या होता है, most development filament, most developed filament आपको कहलाएगा कंस्ट्रक्शन इन एल्गी जो होता है ना, Algae के अंदर जो कंस्ट्रक्शन होता है उसमें मोस्ट डेवलप्ड फिलामेंट आपको देखने को मिलेगा। इट ऑब्जर्व कोलियोकेट एंड एक्टोकार्पस क्या होते हैं, हमें उसमें क्या ऑब्जर्व देखने को मिलेगा, कोलियोकेट और एक्टोकार्पस में भी हमें ये देखने को मिलेगा क्या, हेट्रोट्रिकोस फॉर्म, है ना। अब बात करते हैं थैलॉइड की बात करते हैं। क्या थैलॉइड की बात करते हैं, when the cells of a filament divide more than one plane. क्या होता है, जब सेल्स होता है फिलामेंट, मतलब Algae, Algae सेल के जो सेल ऑफ फिलामेंट होता है वो क्या होते हैं, एक से ज़्यादा प्लेन पे जब डिवाइड हो रहा होता है, ऐसा मान लीजिए एक इस तरीके से, इस तरीके से और फिर दूसरे प्लेन में चला गया, तो देन क्या होगा, example not only cross wise, ऐसा नहीं कि सिर्फ क्रॉस वाइज, लेंथ वाइज भी अगर होता है तो क्या होगा, it result in a sheet of cell. तो ये एक तरीके से इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, परिणाम स्वरूप क्या होगा, सीट ऑफ सेल फॉर्म हो जाएगा। द थैलस में भी वन सेल और मेनी सेल्स इन थिकनेस, और जो थैलस होगा वो क्या होगा, एक सेल या फिर कई सेल से वो अपना थिकनेस बना लेगा, है ना, एक सेल या फिर कई सेल्स के साथ वो क्या बना लेगा, थिकनेस बना लेगा, अपनी मोटाई बना लेगा। हाँ, तो ये हमें किस में देखने को मिलता है, फ्यूकस और उल्वा में देखने को मिलता है। कहाँ गए पिक्चर्स, तो आगे क्या है गाइस, आगे का पिक्चर क्यों नहीं दिख रहा है, तो इसको हम छोटा कर रहे हैं।
हाँ तो गाइस देखिए, इसके बाद देखिए ये जो हमारे वेजिटेटिव, हाँ तो गाइस देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अब Reproduction इन Algae स्टार्ट हो जा रहा है। Reproduction in algae, reproduction in algae तो हमारा नेक्स्ट पार्ट में, ये पेजेस दिख क्यों नहीं रहे हैं? तो गाइस माफ़ी चाहते हैं कि वो थोड़ा सा ये जो <clears throat> नीचे के पेजेस थे वो डिलीट हो गए थे कि क्या, इस कारण वीडियो को बीच में रोकना पड़ा। देन इसको फिर से हम कंटिन्यू करते हैं। तो हमने थैलॉइड के बारे में पढ़ा। थैलॉइड क्या होता है, क्रॉस वाइज, ये क्या कहते हैं, हमने देखा कि फिलामेंट्स जो है, when filaments divided in more one plane है, not only cross wise but length wise, क्या होता है, एक तरीके से सीट फॉर्म करता है। थैलस में भी फॉर्म्ड एज सेल, एक तरीके से मैनी सेल्स जुड़ के क्या थिकनेस फॉर्म करते हैं। तो ये आपको फ्यूकस और उल्वा में देखने को मिलेगा। देन उसके बाद हम देखिए यहाँ पे कुछ पिक्चर्स वगैरह हैं। पिक्चर्स में आपको ये ए दिखेगा, ए वाला जो आपका कॉलोनी है Algae का, ये आपका क्या है, नॉस्टॉक है। ये क्या कहलाता है आपका, नॉस्टॉक, नॉस्टॉक है ये, ठीक है। इसमें आपको क्या मिल जाएगा, इंटरकैलरी हेट्रोसिस्ट। मैंने बताया था ये हेट्रोसिस्ट क्या होता है, ये देखिए इस तरीके से जुड़ा हुआ एक, ये स्पेशलाइज्ड सेल होता है। क्या होता है, स्पेशलाइज्ड सेल होता है जो कि किसके अंदर प्रेजेंट होता है, नॉस्टॉक के प्रेजेंट, नॉस्टॉक के अंदर प्रेजेंट होता है। फिर एक्नाइट्स यहाँ पे दिख रहा होगा, फिर साइक साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल्स दिख रहा होगा, फिर मेसोलिजिनस सीड दिख रहा होगा। तो यानी यहाँ पे different different types of cells देखने को मिल रहे हैं एक कॉलोनी में। फिर उसके बाद बी का स्ट्रक्चर देखें तो बी का क्या है, बी आपका है A to B, B C जो भी है आपका, ये इसमें क्या है, ये आपका स्ट्रक्चर है, ब्रांच स्ट्रक्चर है। क्या है, ये ब्रांच्ड फॉर्म हो रहे हैं ना, फिलामेंटस जो है क्या है, ब्रांच नहीं अनब्रांच्ड, सॉरी अनब्रांच्ड है ना। और देन उसके बाद देखिए Algae डी में देखिए ये राइजो राइजोइड है ये, है antheridium, oedogonium, chromatophores, nuclei, filament wall, central vacuole, branch, ये ब्रांच है ना, ब्रांच। तो देखिए किस तरीके से ब्रांचिंग हो रखी है इसमें, है ना। अनब्रांच यानी देखिए अनब्रांच वो होते हैं जो कि सेगमेंट में है, ये देखिए अलग अलग सेगमेंट में जुड़े हुए हैं, ये क्या है, अलग अलग सेगमेंट में ये जुड़े हुए हैं। लेकिन अगर हम ब्रांच्ड कहें तो बिल्कुल ही यहाँ पे क्या हो, कनेक्टिविटी ऐसा ना हो कि कहीं पे सेगमेंट बन रहा हो, ये कि देखिए प्रॉपरली क्या है, ज्वाइन है, एक दूसरे से ज्वाइंट है, इसलिए इसको हम ब्रांच्ड कहते हैं। ये जो हमारा डी है वोचेरिया है, वोचेरिया हमारा ब्रांच्ड का एग्जाम्पल है, ठीक है। ए ए से लेके बी से लेके सी तक हमारे जितने भी आ, आ, जो एनिमल्स ये ऑर्गेनिज्म होते हैं, Algae होते हैं, वो क्या होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं। ये देखिए ऑइडोगोनियम भी आपका क्या होता है, अनब्रांच्ड होता है, जिसमें देखिए ऑइडोगोनियम में आपका ये देखिए ऑइडोगोनियम है, जिसमें कैप्स दिख रहा होगा आपको। ये कैप्स जो है आपको बताता है कि इसमें कितने बार डिवीजन, कितने times of division, how many times of division हो रखा है। देन उसके बाद देखिए साइटोप्लाज्म ये रहा, रेटिकुलेट क्लोरोप्लास्ट ये रहा, न्यूक्लियस पायरेनॉइड्स ये रहा। तो ये कुछ इसके पार्ट्स हो गए। देन उसके बाद हम आते हैं फॉलिस्फोनाइड में आते हैं। क्या फॉलिस्फोनाइड में आते हैं? तो फॉलिस्फोनाइड होता है क्या? The form of algae is more complex than the earlier described. ये क्या है, जो हमने जो पहले अभी तक में जो भी Algae पढ़े हैं उससे क्या है, ये आ, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। It is found in the red alga Polysiphonia. क्या है ये, कहाँ पे मिलता है आपको? तो ये रेड एल्गा में मिलेगा आपको, पॉलिस्फोनिया में मिलेगा, which is name in marine habitat, ठीक है। और ये क्या है, which is marine in habitat. क्या होता है ये हैबिटेट में क्या होता है, मरीन होते हैं। ये कौन से फॉर्म में होते हैं, मतलब ये पॉलिस्फोनिया कहाँ पे लिव करते हैं, कहाँ सर्वाइव करते हैं, तो मरीन फॉर्म में सर्वाइव करते हैं। The algae show in general heterotrichous habit, और क्या है, और ये हेटेरोट्रिकोस हैबिट भी शो करते हैं। The prostrate system in the form of elongated rhizoid rhizoid which attaches to the alga to the substratum, ठीक है। जो इनका प्रोस्ट्रेट सिस्टम होता है, ये प्रोस्ट्रेट सिस्टम है, वो क्या होता है कि फॉर्म ऑफ किसका होता है, एलोंगेटेड रिजॉइड, है ना। ये एलोंगेटेड रिजॉइड दिख रहा होगा आपको, है। तो ये क्या करते हैं, वो अटैच करते हैं, कहाँ पे अटैच होते हैं, ये सबस्ट्रेटम से जाके अटैच कर देते हैं। रेजॉइड बिल्कुल रूट की तरह दिख रहा है, लेकिन ये रूट नहीं है, ये रेजॉइड है। At the erect system is highly branch, और जो इसका इरेक्ट सिस्टम होता है वो हाईली ब्रांच होता है, जो ऊपर ऊपर के दिख रहे हैं वो हाईली ब्रांच दिखेंगे। The branches are two kinds, some are long and some are short, है ना। इसमें आपको दिख रहा होगा दो टाइप्स के ब्रांच दिख रहे होंगे। देखिए कुछ क्या है बहुत ही ज्यादा लंबे ब्रांच है, कुछ क्या है बहुत ही ज्यादा लंबे ब्रांच है, और कुछ क्या है छोटे छोटे ब्रांच भी है। यहाँ पे मतलब दोनों टाइप के पॉलीस्फोनॉइड में जैसा होता है उसमें आपको दिख जाता है। देन देखिए क्या है, the main filament grows the division of a cell apical cell. क्या होता है, जो मेन फिलामेंट जो होता है वो कहाँ ग्रो करता है, तो एपिकल सेल में ग्रो करता है। उसके बाद हम बात करें the mature plant plant body is made up of central row of cells. क्या है, जो मैच्योर प्लांट होता है, बॉडी होती है, मैच्योर प्लांट बॉडी होती है, वो कहाँ बनती है, तो सेंट्रल रोज ऑफ सेल में बनती है। जैसे कि सेंट्रल सिफोन हो गया, surrounded by vertical rows of cell, है ना। वो वर्टिकली रोज ऑफ सेल जो होते हैं उसमें क्या होता है, सराउंडेड होते हैं। Four to twenty four pericentral siphons and hence the name of Polysiphonia. जो कि चार से लेकर चौबीस तक आपके जो ट्वेंटी फोर क्या होते हैं पेरीसेंट्रल सिफोन्स होते हैं, वो क्या, जिसे हम नेम देते हैं क्या, पॉलिस्फोनिया देते हैं। All the pericentral cells are connected with the cells. Pericentral cell क्या होते हैं, आपस में कनेक्टेड होते हैं। Central siphons and are also connected with each other. Central siphon भी आपस में कनेक्टेड होते हैं। यहाँ देखिए ये दिख रहा होगा आपको, ये क्लेडोफोरा है। क्लेडोफोरा ये किस तरीके से सेगमेंटेड फॉर्म में एक तरीके से अटैच्ड है एक दूसरे से, है ना। इसके बाद है एक्टोकार्पस है। क्या है एक्टोकार्पस? एक्टोकार्पस में भी आप देख रहे होंगे क्या है, ब्रांच्ड है, ब्रांच फिलामेंट्स देखने को मिला, ये सारे फिलामेंट्स छोटे छोटे फिलामेंट्स है, ब्रांच्ड है। और यहाँ देखिए यूनि यूनिलोक्यूलर स्पोरेंजियम एंड प्लूर प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजियम, है ना। ये इसके पार्ट्स वगैरह हैं।
फिर ये उल्वा देख रहे हैं आप, सी आपका उल्वा है, सी आपका उल्वा है। उसके बाद देखिए ट्रिकोब्लास्ट, ये देखिए डी ट्रिकोब्लास्ट, फ्लोरिस्फोनिया में आपको ट्रिकोब्लास्ट दिख रहा होगा। मेन एक्सिस यहाँ देखिए, ये मेन एक्सिस है और ये ब्रांच है, ये देखिए ट्रिकोब्लास्ट है, ये दिख रहा है आपको। उसके बाद देखिए हम, अ, ये हमारा चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। ये हमारा पार्ट, हमारा पार्ट वन यहाँ पे क्या होता है, पार्ट वन खत्म होता है। और पार्ट वन जो खत्म हो रहा है यहाँ पे हम ऐसे ऐसे क्यू वन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो ऐसे क्यू वन में देखिए क्या है, क्वेश्चंस वगैरह के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ये देखिए क्या है, साइनोबैक्टीरिया है वह क्या होता है, साइनोबैक्टीरिया के पास क्या होता है गाइस, साइनोबैक्टीरिया के पास होता है, है प्रोकैरियोटिक सेलुलर स्ट्रक्चर। तो क्या प्रोकैरियोटिक सेलुलर स्ट्रक्चर होता है साइनोबैक्टीरिया का, बताइए, हाँ या ना में जवाब दीजिए। तो जी हाँ, ट्रू है। क्या है, ट्रू है। क्या होता है उसका, प्रोकैरियोटिक सेलुलर स्ट्रक्चर होता है। सबसे पहले हमने साइनोबैक्टीरिया या ग्रीन एल्गी के बारे में हमने पढ़ा था। उसके बाद देखिए होल्ड फास्ट जो होता है, होल्ड फास्ट जो हमने पढ़ा होल्ड फास्ट के बारे में, वो कहाँ फॉर्म होता है बताइए, क्या ये होल्ड फास्ट नॉस्टॉक में फाउंड होता है? तो जी नहीं, होल्ड फास्ट फॉर्म नहीं होता नॉस्टॉक में। तो इसका क्या होगा उत्तर, इसका आंसर क्या होगा, फॉल्स होगा। देन उसके बाद आ जाए हम क्लेमिडोमोनास में आ जाएं, क्लेमिडोमोनास में आ जाएं। तो क्लेमिडोमोनास क्या है, कहाँ है, पेन क्यों नहीं चल रहा मेरा, हाँ तो देखिए ये फॉल्स है। अब देखिए क्या है, Chlamydomonas floats because the presence of gas vesicles. तो क्या ये सही है, क्या ये गैस वेसिकल के कारण ही फ्लोट कर पाता है क्लेमिडोमोनास? तो जी ये फॉल्स है, ऐसा नहीं है कि क्लेमिडोमोनास इसके कारण गैस वेसिकल्स के कारण ही फ्लोट करता हो। देन उसके बाद ये इसका नहीं है, इसका नहीं है, इसका नहीं, इसका हाँ फॉल्स। और उसके बाद देखिए pyrenoids are made up of proteinaceous deposit, तो बिल्कुल सही है, पायरनो, पायरेनॉइड्स किससे बनता है, प्रोटीनेशियस डिपॉजिट से ही मिलकर बनता है, ट्रू। इसके बाद देखिए क्या है, which of the following alga is colonial in form. तो कौन सा एल्गी है इसमें देखिए बताइए जो कि कॉलोनियल इन फॉर्म होता है, तो बताइए माइक्रोसिस्टिस है, एनाबेन, एनासिस्टिस है, या फिर क्लोरेला है, या फिर क्लेमिडोमोनास है। तो इसका आंसर होगा माइक्रोसिस्टिस, ठीक है। उसके बाद देखिए हेट्रोसिस्ट किसमें प्रेजेंट होता है बताइए, ये तो अभी अभी हमने पढ़ा, हेट्रोसिस्ट किसमें प्रेजेंट होता है, नॉस्टॉक में प्रेजेंट होता है। किसमें प्रेजेंट होता है, नॉस्टॉक में प्रेजेंट होता है। इसी प्रकार से आ, सी का, सी पे आते हैं हम, यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स है, तो यहाँ बताइए कौन सा यूनिसेलुलर एल्गा, कौन सा यूनिसेलुलर एल्गा होता है बताइए। यहाँ पे कैल्मिडोमोनास जो होगा, कैल्मिडोमोनास जो होगा वो आपका क्या होगा, यूनिसेलुलर एल्गा होगा, ठीक। उसी के बाद देखिए क्या है, the younger colonies of Volvox, the cell of the colonies are connected with, जो यंगर कॉलोनीज होती है वॉल्वॉक्स की वो किससे कनेक्टेड होती है, सेल्स कने-, किसके कनेक्टेड होती है, कौन सी कॉलोनीज कनेक्टेड होती है, तो ये होगी आपकी प्रोटोप्लाज्मिक थ्रेड से कनेक्टेड होती है। किससे होती है, प्रोटोप्लाज्मिक थ्रेड से कनेक्ट होती है। इसके बाद हम बात करें the colony of dash floats on the surface of water because the individual have gas vesicle. तो मतलब कॉलोनीज किस कारण मतलब फ्लोट करती है, मतलब कौन सी कॉलोनी फ्लोट करती है बताइए गैस वेसिकल्स के अकॉर्डिंग। तो माइक्रोसिस्टिस जो है आपका, अ, गैस वैक्यूल्स के कारण ही आपको फ्लोट कर पाती है, या गैस वेसिकल के कारण, ठीक है। उसके बाद देखिए briefly discuss the following and given suitable examples. इसके क्या है एग्जांपल, सूटेबल एग्जांपल्स के साथ इसको डिस्क्राइब करना है। तो ये चीज़ आप डिस्क्राइब कर लेंगे, मुझे मालूम है सेल वॉल क्या होता है, यूकैरियोटिक सेल वॉल को आप डिस्क्राइब करेंगे, फिर उसके बाद हेट्रोसिस्ट को डिस्क्राइब करेंगे और किस किस में पाया जाता है, कौन से नॉस्टॉक में पाया जाता है, तो ये एग्जाम्पल भी लिखेंगे आप। उसके बाद डाइवर्सिटी ऑफ क्लोरोप्लास्ट को भी डिस्क्राइब करेंगे एंड देन उसके एग्जाम्पल्स वगैरह आप लिखेंगे, ठीक है, कि खुद से करना है आपको। देन उसके बाद देखिए क्या है, match the following. Match the following में देखिए क्या है, राइजोडियल, राइजोडियल कॉलम ए में देखेंगे, राइजोडियल किसमें किसमें मिलाएंगे बताइए, वॉल्वॉक्स में मिलाएंगे, राइजो क्राइसिस, क्राइसिस में मिलाएंगे, या फिर पॉलीसोफोनियम मिलाएंगे, या फिर ऑडोगोनियम में बताइए, वॉल्वॉक्स में या फिर पॉलीसोफोनियम में? जी नहीं, राइजोडियल को राइजोक्राइसिस से मिलाएंगे। देखिए नाम से ही हमें पता चल रहा है, है ना, नाम से ही हमें पता चल रहा है। फिर देखिए कॉलोनियल, कॉलोनियल आपका कौन सा होता है, वॉल्वॉक्स होता है, पॉलीस्फोनिया होता है, या फिर ऑइडोगोनियम होता है, बताइए इन तीनों में से कौन सा होगा बताइए, सोचिए। तो इसका होगा आपका वॉल्वॉक्स होगा। वॉल्वॉक्स का अभी हमने देखा था किस तरीके से उसका कॉलोनियल फॉर्म था। उसके बाद आता है फिलामेंटोस। फिलामेंटोस कौन सा होगा, ऑइडोगोनियम होगा या पॉलीस्फोनिया होगा बताइए, पॉलीस्फोनिया नहीं गाइस, ऑइडोगोनियम होगा, ठीक है। ऑइडोगोनियम कैसा होता है, फिलामेंटस टाइप ऑफ एल्गी होता है। फिर फाइलो आ, क्या है, पॉलीस्फोनिया। पॉलीस्फोनिया क्या होते हैं, आ, कौन सा फॉर्म ऑफ एल्गी होता है, उसके एग्जांपल क्या है पॉलीस्फोनियस फॉर्म ऑफ एल्गी के, तो पॉलीस्फोनिया आपका एग्जांपल सिंपल था, बिल्कुल सिंपल मैच द फॉलोइंग था। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अच्छा, अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके इसे लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और हमारे चैनल पे बने रहने के लिए, हमारे जब वीडियो से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जाके बेल आइकन बटन को दबा दीजिएगा एंड देन कमेंट करके बताइए हमारी वीडियो कैसी लगी, कहाँ आपको प्रॉब्लम आई वो भी बताइएगा हमें। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके बच्चों में शेयर करिए, बहुत ही ज़्यादा इसको फैला डालिए ताकि, अ, सभी बच्चों को इस वीडियो से प्रॉफिट मिल सके। थैंक यू, धन्यवाद, मिलते हैं, अ, नेक्स्ट डे।